नमस्कार, मैं professor Pragati Rastogi, Meerut college Meerut, और मैं आज डिस्कस करने जा रही हूँ कि जो यूजीसी गाइडलाइन 2018 है उनके अनुसार जो सीएएस प्रोफॉर्मा है उसको हम किस तरीके से भर सकते हैं। तो सबसे पहले department of higher education UP द्वारा प्रेषित जो फॉर्म है मैं उसके बारे में बात करूँगी, और इसमें जो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है अलग-अलग लेवल के लिए वो यूजीसी नियमन 2018 के अनुसार ही है। तो अलग-अलग एकेडमिक लेवल्स में किस प्रकार से promotion होगा उसको हम डिस्कस करेंगे। फॉर्म जो यूपी हायर एजुकेशन ने प्रेषित किया है वो सभी अलग-अलग लेवल्स के लिए एक ही फॉर्म है, तो अलग-अलग फॉर्म हम लोग को उसमें नहीं लेना है। तो पहले जो मिनिमम एपीआई रिक्वायरमेंट है promotion के लिए हम उसके बारे में बात करते हैं। तो यूनिवर्सिटी और कॉलेज के टीचर्स के लिए अलग-अलग है। यूनिवर्सिटी टीचर्स के लिए जो एपीआई रिक्वायरमेंट है Assistant Professor Stage 1 से Assistant Professor Stage 2 में जाने के लिए या एजीपी 6000 से एजीपी 7000 में जाने के लिए, तो रिसर्च और एकेडमिक कंट्रीब्यूशन जो कैटेगरी 3 में है उसके लिए उनको कम से कम 40 एपीआई की रिक्वायरमेंट है, जबकि कॉलेज के टीचर्स के लिए ये रिक्वायरमेंट 20 पॉइंट्स की है और बाकी जो एक्सपर्ट असेसमेंट सिस्टम है वो केवल यहाँ पे स्क्रीनिंग कमेटी होगी। नेक्स्ट लेवल में अगर हम जाते हैं Assistant Professor Stage 2 से Assistant Professor Stage 3 के लिए एजीपी 7000 से एजीपी 8000 के लिए, तो ये यूनिवर्सिटी डिपार्टमेंट्स में यहाँ पे किसी भी टीचर को 100 का स्कोर चाहिए। एपीआई रिक्वायरमेंट जो है वो 100 है असेसमेंट पीरियड के दौरान, जबकि जो कॉलेज टीचर्स हैं उनके लिए 50 असेसमेंट स्कोर की ज़रूरत है और बाकी जो असेसमेंट सिस्टम है वो यहाँ पर भी स्क्रीनिंग कमेटी रहेगी। नेक्स्ट स्टेज में Assistant Professor Stage 3 से Assistant Professor Stage 4 AGP 8000 से एजीपी 9000 में आने के लिए, तो यहाँ पे ये Assistant Professor से Associate Professor में promotion हो रहा है। तो यूनिवर्सिटी टीचर्स को यहाँ पे जो स्कोर चाहिए वो है 90, 90 अंक चाहिए इनको असेसमेंट पीरियड के दौरान, और यहाँ पर सिलेक्शन कमेटी होती है, जबकि कॉलेज टीचर्स के लिए ये जो स्कोर है ये उसका जस्ट हाफ है, 45 एपीआई असेसमेंट पीरियड के दौरान चाहिए और यहाँ पे जो सिलेक्शन प्रोसीजर है वो सेम है, सिलेक्शन कमेटी होगी यहाँ पर। और नेक्स्ट लेवल में Associate Professor Stage 4 से Professor Stage 5 या AGP 9000 से AGP 10000 में आने के लिए यूनिवर्सिटी टीचर्स को 120 रिसर्च स्कोर की आवश्यकता है और सिलेक्शन का प्रोसीजर यहाँ पे सिलेक्शन कमेटी के द्वारा होगा, जबकि कॉलेज टीचर्स के केस में असेसमेंट पीरियड के दौरान केवल 60 अंकों की आवश्यकता है और यहाँ पर भी सिलेक्शन कमेटी होगी। लेकिन ये जो एपीआई का प्रोसीजर है, ये जो हमारी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है वहाँ पर कुछ डिफरेंट है। तो स्टेट का जो एपीआई आया है उसके अनुसार हम अपनी गणना करते हैं। ये जस्ट एक हमारे यूजीसी गजट में पेज नंबर 78 और 79 पर ये चार्ट दिया हुआ है, तो वो भी एक हम लोगों को गणना जब हम करते हैं कि हमारे को कितना असेस एपीआई चाहिए, तो उसके लिए ये ज़रूरी हो जाता है कि हमारे को एक रफ आइडिया होना चाहिए कि लगभग हमको किस प्रकार से काम करना है यहाँ पर अपना एपीआई पूरा करने के लिए। तो जो हमारी मिनिमम हमारी रिक्वायरमेंट्स हैं अलग-अलग स्टेजेस पर, अब हम एक के बाद एक उनको डिस्कस करेंगे। सबसे पहले हम पहला promotion लेते हैं जो कि Assistant Professor, जो कि Academic Level 10 से Assistant Professor यानी कि सीनियर स्केल के लिए जो हमारा promotion होगा एकेडमिक 11 के लिए, वो क्या है कॉलेज टीचर्स के लिए और यूनिवर्सिटी टीचर्स के लिए, उसमें क्या समानता है और क्या भिन्नता है, क्या अलग-अलग है उसमें, ये मैं आपको बता रही हूँ। तो एलिजिबिलिटी में सबसे पहले जो Assistant Professor हैं, अगर उनके पास पीएचडी की डिग्री है तो उनको 4 साल का समय लगेगा अगले लेवल में जाने के लिए। तो अगर आपके पास पीएचडी डिग्री है तो आपकी डेट ऑफ ज्वाइनिंग के बाद 4 साल का समय आपको चाहिए। अगर आपके पास पीएचडी डिग्री नहीं है, आपने एमफिल किया हुआ है, या अगर आपका कोई प्रोफेशनल कोर्स है जैसे कि एलएलएम, जैसे लॉ है, या टेक्निकल कोर्स में एमटेक है, या एमवीएससी है, या डॉक्टर्स के केस में एमडी है, तो उस केस में अगर आपने या तो एमफिल करी हुई है या आपके पास प्रोफेशनल कोर्स की पीजी डिग्री है, तब आपको 5 साल के बाद promotion मिलेगा। और अगर आपके पास प्रोफेशनल कोर्स की पीजी डिग्री नहीं है, या आप एमफिल नहीं हैं, उस केस में आपको छः साल का समय लगेगा। तो अगर आपके पास पीएचडी डिग्री है तो आपका promotion, पहला promotion आपको चार साल के बाद मिलेगा। अगर आपके पास पीएचडी डिग्री नहीं है लेकिन आपके पास प्रोफेशनल कोर्स में आपके पास पीजी डिग्री है या आप एमफिल होल्डर हैं, उस केस में आपको promotion पाँच साल में मिलेगा। लेकिन ना तो आपके पास पीएचडी डिग्री है, ना आप एमफिल हैं या प्रोफेशनल कोर्स में आपके पास पीजी डिग्री है, तब आपका promotion जो है वो छः साल पे होगा। इसके अलावा आपको क्या करना है, इसके अलावा कम से कम 21 दिन का एक ओरिएंटेशन प्रोग्राम आपको करना है जो कि टीचिंग मेथोडोलॉजी के ऊपर होगा, और उसके साथ साथ आपको कम से कम एक रिफ्रेशर कोर्स करना है या रिसर्च मेथोडोलॉजी कोर्स करना है जिसका ड्यूरेशन दो सप्ताह होगा या कम से कम दस दिन होगा। अगर आपने रिफ्रेशर कोर्स नहीं किया है या रिसर्च मेथोडोलॉजी का कोर्स नहीं किया है तो आप उसके अलावा आप क्या कर सकते हैं, एक रिफ्रेशर कोर्स के बदले आप दो, अ, दो वर्कशॉप कर सकते हैं या सिलेबस अपग्रेडेशन वर्कशॉप कर सकते हैं, ट्रेनिंग कर सकते हैं टीचिंग लर्निंग इवैल्यूएशन के ऊपर, या फैकल्टी डेवलपमेंट प्रोग्राम कर सकते हैं जिनकी ड्यूरेशन कम से कम एक सप्ताह या पाँच दिन की होनी चाहिए अलग-अलग। मतलब आपको पाँच-पाँच दिन के दो कोर्स आपको इस तरीके से करने पड़ेंगे। अगर ये भी नहीं है तो आप कर सकते हैं एक मूक्स कोर्स कर सकते हैं जिसका ई सर्टिफिकेशन हो या development of e content in four quadrants. मतलब आपको एक मूक्स बनाना पड़ेगा जो जिसका ई सर्टिफिकेशन होगा, या आप ई कंटेंट चार क्वाड्रेंट में आप ई कंटेंट बनाते हैं, या आप कोई मूक्स कोर्स करते हैं करते हैं उस असेसमेंट पीरियड के दौरान जो कि आपका या तो चार साल है या पाँच साल है या छः साल है। ये तो यूनिवर्सिटी और कॉलेज टीचर्स के लिए सेम एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है। यूनिवर्सिटी टीचर्स को इसके अलावा कम से कम एक अपना पेपर छापना पड़ेगा, एक रिसर्च पब्लिकेशन उनकी अपने असेसमेंट पीरियड के दौरान होना ज़रूरी है, जो कि या तो पीयर रिव्यूड जर्नल हो या यूजीसी लिस्टेड जर्नल हो, असेसमेंट पीरियड के दौरान उनका एक पब्लिकेशन ज़रूरी है। उसके पश्चात ही उनका promotion होगा यूनिवर्सिटी टीचर्स के केस में, जबकि कॉलेज टीचर्स के लिए रिसर्च पब्लिकेशन की बाध्यता नहीं है।
तो टीचर का promotion कब होगा? टीचर का promotion होगा जब उनको सेटिस्फैक्ट्री या गुड ग्रेड मिलता है अपनी एनुअल परफॉर्मेंस में, जो असेसमेंट रिपोर्ट बनती है। अगर आपका असेसमेंट पीरियड चार साल है, पाँच साल है या छः साल है, तो क्रमशः आपको कम से कम उसमें तीन, चार या पाँच साल में सेटिस्फैक्ट्री या गुड ग्रेड लाना उसमें आपका ज़रूरी है, as per appendix to table one, जो गैजेट में अपेंडिक्स टू टेबल वन है उसके अनुसार। और साथ ही साथ आपका promotion जो है वो स्क्रीनिंग कम इवैल्यूएशन कमेटी आपको रिकमेंड करती है एज पर द रेगुलेशंस, तो आपका promotion हो सकता है। नेक्स्ट लेवल पर आते हैं Assistant Professor या सीनियर स्केल Professor जो कि Academic Level लेवल 11 पर हैं, इनका promotion अगर इनको लेना है Assistant Professor, Professor Selection Grade या Academic Level 12 के लिए, तो इसमें यूनिवर्सिटी टीचर्स के लिए नेक्स्ट promotion उनको तभी मिलेगा जब उनके पास रेलिवेंट सब्जेक्ट में पीएचडी डिग्री है। अगर उनके पास पीएचडी डिग्री नहीं है, उनकी पीएचडी कंप्लीट नहीं होती है, तो फिर उनको Selection Grade नहीं मिलेगा यूनिवर्सिटी टीचर्स के केस में। और साथ ही साथ यूनिवर्सिटी टीचर्स को कम से कम तीन रिसर्च पेपर्स अपने पब्लिश करने होंगे पीयर रिव्यूड जर्नल्स में या यूजीसी लिस्टेड जर्नल्स में अपने असेसमेंट पीरियड के दौरान। और यहाँ पे जो असेसमेंट पीरियड है ये कॉलेज टीचर्स और यूनिवर्सिटी टीचर्स के लिए सेम है। दोनों ही केसेस में पाँच साल का असेसमेंट पीरियड है। अगले लेवल में जाने के लिए Academic लेवल्स, मतलब Academic Level 11 में उनको पाँच साल पूरे हो जाने चाहिए। इसके अलावा इस पाँच साल के दौरान दोनों ही, चाहे कॉलेज टीचर्स हों चाहे यूनिवर्सिटी टीचर्स हों, उन्हें दोनों को ही कम से कम दो रिफ्रेशर कोर्स करने होंगे, चाहे वो रिस-, या रिसर्च मेथोडोलॉजी कोर्स करने होंगे या वर्कशॉप सिलेबस अपग्रेडेशन के ऊपर या टीचिंग लर्निंग इवैल्यूएशन के ऊपर या टेक्नोलॉजी प्रोग्राम या एफडीपी या syllabus upgradation workshop, teaching learning evaluation या टेक्नोलॉजी प्रोग्राम्स, कम से कम दो हप-, सप्ताह की ड्यूरेशन के। दो सप्ताह का मतलब यहाँ पे फाइव डे वर्किंग वाला वीक यहाँ पे मान रहे हैं, तो कम से कम दस दिन का ड्यूरेशन होना चाहिए। या फिर एक रिफ्रेशर मतलब दस दिन के एक कोर्स के सापेक्ष आपको कम से कम दो, पाँच पाँच दिन के दो प्रोग्राम आपको करने पड़ेंगे। वर्कशॉप हो सकती है या कोई एफडीपी हो सकता है पाँच पाँच दिन का, या फिर आपने मूक्स कोर्स किया हो रेलिवेंट सब्जेक्ट में, या आपने ई कंटेंट बनाए हो चार क्वाड्रेंट में, इसी प्रकार से मतलब दो मल्टीप्लाइड बाय टू आपको वो करना पड़ेगा।
तो यहाँ पर promotion कब होगा? अगर आपको पाँच में से चार साल में आपका सेटिस्फैक्ट्री या गुड ग्रेड है एनुअल परफॉर्मेंस असेसमेंट रिपोर्ट में, जो कि अपेंडिक्स टू टेबल वन में दिया हुआ है, और आपका promotion screening cum evaluation committee recommend करती है। अगला promotion है assistant professor selection grade academic 12 से associate professor academic level 13A। ये भी कॉलेज टीचर्स और यूनिवर्सिटी टीचर्स के लिए कुछ समानताएँ हैं, कुछ भिन्नताएँ हैं। दोनों ही केसेस में आपको Selection Grade में कम से कम तीन साल की सर्विस आपकी हो जानी चाहिए और आपके पास रेलिवेंट सब्जेक्ट में या एलाइड सब्जेक्ट में आपकी पीएचडी डिग्री कंप्लीट हो गई हो, होनी चाहिए। यूनिवर्सिटी टीचर्स के केस में उनको Selection Grade नहीं मिलेगा जब तक उनकी पीएचडी नहीं है, तो Associate Professor के लिए वो स्वतः ये वाली शर्त पूरी हो जाती है, जबकि कॉलेज टीचर्स के केस में उनका Selection Grade का promotion तो हो जाएगा अगर उनकी पीएचडी डिग्री नहीं है, लेकिन Selection Grade से Associate Professor का उनका promotion नहीं होगा अगर उनकी पीएचडी डिग्री कंप्लीट नहीं है। इसके अलावा यूनिवर्सिटी टीचर्स के अब तक कम से कम सात पब्लिकेशन हो जाने चाहिए, जिसमें से तीन रिसर्च पेपर इनके असेसमेंट पीरियड के दौरान होने चाहिए, जबकि कॉलेज टीचर्स के लिए रिसर्च पेपर्स की कोई बाध्यता नहीं है। इसके अलावा यूनिवर्सिटी टीचर्स ने कम से कम एक रिसर्च स्कॉलर को गाइड कर दिया हो, इसका मतलब evidence of having guided at least one PhD candidate, इसका मतलब है कम से कम एक पीएचडी कैंडिडेट की थीसिस उनके सुपरविजन में सबमिट हो जानी चाहिए। अवार्ड भले ही ना हुई हो, लेकिन सबमिट हो जानी चाहिए। अवार्डेड हो तो बेहतर है, जबकि कॉलेज टीचर्स के लिए अभी ऐसी कोई शर्त यहाँ पर नहीं है। पीएचडी गाइडेंस उनके लिए मैंडेटरी नहीं है। इसके अलावा इन तीन साल में टीचर्स को, चाहे वो कॉलेज टीचर्स हों चाहे यूनिवर्सिटी टीचर्स हों, उन्होंने कम से कम एक दस दिन का या दो सप्ताह का एक रिफ्रेशर कोर्स कर लिया हो या पाँच पाँच दिन के दो कोर्स उन्होंने कर लिए हों। ऊपर की जैसे ऊपर हमने बताया है उसी प्रकार से उन्होंने पाँच पाँच दिन के चाहे दो कोर्स कर लिए हों या दस दिन का एक रिफ्रेशर कोर्स या रिसर्च मेथोडोलॉजी वर्कशॉप वगैरह उन्होंने कर ली हो।
अब एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया, अगर इनका प्रमोशन किस तरीके से होगा, तीन साल में से कम से कम दो साल की सेटिस्फैक्ट्री या गुड ग्रेड हो इनका एनुअल परफॉर्मेंस असेसमेंट रिपोर्ट में, और यूनिवर्सिटी टीचर्स के केस में उनके जो रिसर्च स्कोर है वो कम से कम 70 हो as per appendix two table two. API उनका कम से कम 70 हो। कॉलेज टीचर्स के लिए क्योंकि रिसर्च पेपर्स की बाध्यता नहीं है तो यहाँ पे उनको एपीआई में की भी कोई बाध्यता उनकी नहीं है। और जो प्रमोशन है वो दोनों ही केसेस में रिकमेंड होना चाहिए सिलेक्शन कमेटी के द्वारा, जो कि रेगुलेशंस के अनुसार बनाई गई हो। नेक्स्ट लेवल ऑफ प्रमोशन है associate professor academic level 13A से Professor Academic Level 14 में कॉलेज टीचर्स के लिए और यूनिवर्सिटी टीचर्स के लिए दोनों को ही कम से कम तीन साल का समय हो गया हो, कार्य अनुभव हो Associate Professor के लेवल पर, दोनों ही के पास पीएचडी डिग्री हो रेलिवेंट सब्जेक्ट में या एलाइड सब्जेक्ट में, और दोनों ही के कम से कम 10 रिसर्च पब्लिकेशंस हों पीयर रिव्यूड जर्नल्स में या यूजीसी लिस्टेड जर्नल्स में, जिसमें से कम से कम तीन रिसर्च पेपर्स उनके असेसमेंट पीरियड में पब्लिश हुए हों। अब यहाँ पर हम ये देख रहे हैं कि 10 रिसर्च पेपर्स दोनों ही केसेस में रिक्वायर्ड हैं। यूनिवर्सिटी टीचर्स में जो पेपर्स हैं आप ये देखिए, जब वो पहला प्रमोशन लेते हैं Assistant Professor से सीनियर Assistant Professor के लिए, तो वहाँ पे उनको एक रिसर्च पेपर की रिक्वायरमेंट है। उसके बाद जब वो Selection Grade में आते हैं तो उनको तीन रिसर्च पेपर की रिक्वायरमेंट है। जब वो एसोसिएट में आते हैं तब अगेन उनको टोटल सेवन और कम से कम तीन उस असेसमेंट पीरियड के दौरान, तो सेवन यहाँ तक उनके हो गए, प्लस तीन प्रोफेसरशिप में उनको, आ, मतलब Associate Professor से Professor के असेसमेंट पीरियड के दौरान उनको तीन रिसर्च पेपर्स चाहिए। तो इस तरीके से दस रिसर्च पेपर्स का काउंट पूरा होता है। तो कॉलेज टीचर्स को भी कोशिश ये करनी चाहिए कि अकॉर्डिंगली अपने पेपर्स वो पब्लिश करते रहें, जिससे कि फाइनल प्रमोशन के टाइम पे एकदम से पेपर्स पब्लिश करने की उनको हड़बड़ाहट ना हो और क्वालिटी सफ़र ना करे रिसर्च पेपर्स की। मिनिमम एपीआई स्कोर दोनों ही केसेस में अब 110 का रिसोर्स रिसर्च स्कोर चाहिए, मतलब टोटल रिसर्च स्कोर आपका कम से कम 110 का होना चाहिए as per appendix two table two.
और यूनिवर्सिटी टीचर्स के लिए एक और चीज़ है कि उनको evidence of having successfully guided doctoral candidate, मतलब पीएचडी सुपरविजन का एविडेंस उनको देना यहाँ पे ज़रूरी है, जो कि उनको Associate Professor में promotion लेने के लिए भी उनको रिक्वायरमेंट था, जबकि कॉलेज टीचर्स के लिए पीएचडी गाइडेंस मैंडेटरी यहाँ पर नहीं है। तो promotion क्राइटेरिया क्या है? तीन में से अगर दो साल में उनका annual performance assessment report satisfactory या अच्छा है तो promotion होगा, और साथ ही साथ इनका promotion जो है वो रिकमेंड किया जाता है सिलेक्शन कमेटी के द्वारा, जो कि यूजीसी गाइडलाइंस के अनुसार ही बनी है। उत्तर प्रदेश में दिनांक 7 दिसंबर 2012 को उत्तर प्रदेश उच्च शिक्षा निदेशालय के द्वारा एक ये पत्र प्रेषित किया गया था, जिसमें उन्होंने ये एक करियर एडवांसमेंट योजना अंतर्गत Associate Professor अकादमिक स्तर तेरह ए से Professor अकादमिक स्तर चौदह के पद पर प्रोन्नति प्रदान करने के दिशा निर्देश दिए थे। तो ये जो दिशा निर्देश हैं, तो करियर एडवांसमेंट योजना अंतर्गत प्रोन्नति हेतु आवेदन पत्र भरने के लिए जो दिशा निर्देश थे उनको मैं पढ़ रही हूँ। जो इम्पोर्टेंट पॉइंट्स हैं वो यहाँ पर हाईलाइटेड हैं। Assistant Professor जिनकी अर्हता तिथि 28 मई 2015 के पूर्व है, वे यूजीसी रेगुलेशन 2000 नॉन एपीआई के अनुसार से फॉर्म भरेंगे, मतलब यहाँ पे एपीआई की आवश्यकता उनको नहीं है। Assistant Professor जिनकी अर्हता तिथि 28 मई 2015 के बाद परंतु 10 जुलाई 2016 के पहले है, वे यूजीसी रेगुलेशन द्वितीय संशोधन 2013 कैपिंग के अनुसार फॉर्म भरेंगे। तो 28 मई 2015 के बाद जिनकी अर्हता तिथि है, जो एलिजिबल हो रहे हैं promotion के लिए, लेकिन 10 जुलाई 2016 से पहले जिनका अर्हता है, उन्हें रेगुलेशन 2013 जिसमें कैपिंग होती थी उसके अनुसार उनको फॉर्म भरना है। ऐसे Assistant Professor जिनकी अर्हता तिथि 10 जुलाई 2016 के बाद परंतु 28 जून 2019 के पहले है, वे यूजीसी रेगुलेशन चतुर्थ संशोधन 2016 के अनुसार फॉर्म भरेंगे।
और इसके अलावा Assistant Professor जिनकी अर्हता तिथि 28 जून 2019 के बाद है, वे यूजीसी रेगुलेशन 2018 के अनुसार फॉर्म भरेंगे। तो जिस हिसाब से आपकी promotion की एलिजिबिलिटी की डेट है, उसी के अकॉर्डिंग आपको जो रेलिवेंट फॉर्म है वो आपको भरना है। सभी Associate Professor शासनादेश संख्या 1607 बटा सत्तर एक दो हज़ार इक्कीस, सोलह तिरालीस बटा दो हज़ार इक्कीस दिनांक एक ग्यारह दो हज़ार इक्कीस के अनुक्रम में यूजीसी रेगुलेशन 2018 के अनुसार फॉर्म भरेंगे। मतलब कि ऐसे सभी Associate Professor जिनका प्रोफेसरशिप ड्यू हो गया है, एक नवंबर 2021 तक जो अर्हता पूरी कर रहे हैं या उसके बाद अर्हता पूरी करेंगे, उन्हें यूजीसी रेगुलेशन 2018 के अनुसार फॉर्म भरना है। अब जो फॉर्म उच्च शिक्षा निदेशालय निदेशालय द्वारा स्वीकृत प्रारूप पर ही स्वीकार किए जाएँगे, जो निदेशालय ने प्रेषित किया है फॉर्म वही प्रारूप पर स्वीकार किए जाएँगे। दो मूल प्रतियों में स्वीकार किए जाएँगे फॉर्म, मतलब आपको दो कॉपीज में भरना है। फॉर्म की आपको स्पाइरल बाइंडिंग करानी है या सिंपल बाइंडिंग, जैसे भी आपको उचित लगे आपको, लेकिन आपको बाइंड करा कर ही आपको सबमिट करना है। आपकी एलिजिबिलिटी डेट या अर्हता जो है जब भी आपकी पूरी हो रही है उससे तीन महीने पहले आप अपना फॉर्म भर सकते हैं। अगले promotion के लिए अगर आपकी एलिजिबिलिटी बाकी पूरी हो रही है तो आप तीन माह पहले आप अपना फॉर्म भर सकते हैं। यूजीसी विनियमों की अर्हताओं के आधार पर आप अपने फॉर्म भर सकते हैं। सभी प्रमाणित प्रतियाँ साफ और दृष्टिगोचर होनी चाहिए ताकि मुद्रित अक्षर दिखाई पड़े। मतलब बहुत ज़्यादा काला या बहुत हल्का आपका फोटोकॉपी नहीं होना चाहिए, स्पष्ट फोटोकॉपी होनी चाहिए। सभी प्रपत्रों पर पेज नंबर अनिवार्य रूप से होना चाहिए और फॉर्म के इंडेक्स पर भरा होना चाहिए। फॉर्म में पीछे एक इंडेक्स दी हुई है जहाँ पे आपको अपने एनक्लोजर का नंबर और उसमें पेज नंबर आपको बताना है। तो आपके जितने भी फोटोकॉपीज आप लगा रहे हैं, जितने भी एनेक्जर्स या अटैचमेंट्स आप लगा रहे हैं, हर एक अनेक्जर पे आपको पेज नंबर डालना है। अब ये जो नंबरिंग है, अनेक्जर या अटैचमेंट की नंबरिंग अलग होगी और पेज नंबर की अलग होगी। तो जो आपका पहला अनेक्जर या अटैचमेंट है उसका जो पहला पेज है और आपके लास्ट अटैचमेंट के आखिरी पेज तक जो पेज नंबर है वो कंटिन्यूएशन में, मतलब एक से लेके सौ, डेढ़ सौ, दो सौ जितना भी आता है वो कंटिन्यूएशन में चलेगा।
स्कैन की हुई कॉपी स्वीकार नहीं की जाएगी। मतलब आपको फोटोकॉपी लगानी है अपने प्रपत्रों की, आप स्कैन कॉपी नहीं लगानी है यहाँ पर। सभी अकादमिक प्रमाण पत्र स्वप्रमाणित होने चाहिए। जितनी भी आपकी एकेडमिक रिकॉर्ड है वो सेल्फ अटेस्टेड होना चाहिए और जो भी आपके अटैचमेंट्स हैं वो सभी सेल्फ अटेस्टेड होने चाहिए। फॉर्म के साथ अन्य सभी आवश्यक पत्रजात या तो मूल रूप में या प्राचार्य अथवा आईक्यूएसी द्वारा प्रमाणित रूप से संलग्न किए जाएँगे। मतलब जितने भी आप अटैचमेंट्स लगा रहे हैं उन सभी पर या तो या तो आप ओरिजिनल कॉपी लगाएँ अगर संभव है, और अगर ओरिजिनल कॉपी लगाना संभव नहीं है तो उसके ऊपर या तो प्रिंसिपल के, आपके कॉलेज के प्रिंसिपल के या आपके आईक्यूएसी के कोऑर्डिनेटर के सिग्नेचर होने आवश्यक हैं। फॉर्म के सभी पृष्ठों पर आईक्यूएसी के हस्ताक्षर आवश्यक हैं। मतलब जो फॉर्म आप भरेंगे, जितना भी बड़ा वो फॉर्म है, उसके सभी पेजेस पर आईक्यूएसी के सदस्यों के हस्ताक्षर होने हैं। आईक्यूएसी कोऑर्डिनेटर के हस्ताक्षर होने हैं वहाँ पर। Stage two Academic Level 11 से Stage थ्री Academic Level 12 अथवा Stage four Academic Level 13A वेतनमान प्राप्त होने का शासन का आदेश एवं प्राचार्य द्वारा वेतन निर्धारण के साथ प्रमाणित रूप से लगा होना चाहिए। इसका मतलब ये हुआ कि अगर आपके कुछ पिछले प्रमोशन हो चुके हैं तो उसके बाद सैलरी फिक्सेशन का एक लेटर आता है निदेशालय से, तो वो जो लेटर है वो आपको उसकी फोटोकॉपी आपको प्रिंसिपल से अटेस्ट करके आपको लगवानी होगी। शिक्षकों के लिए अध्यापन कार्य सर्वाधिक महत्वपूर्ण है, अतः प्राचार्य एवं आईक्यूएसी द्वारा शिक्षण से संबंधित प्रमाण पत्र निर्गत करते समय समय सारणी तथा यूजीसी के विनियमों के अंतर्गत शिक्षण के कार्यभार का ध्यान रखा जाना चाहिए। शिक्षण की समय सारणी आईक्यूएसी एवं प्राचार्य द्वारा प्रमाणित होनी चाहिए। अब इसका मतलब ये हुआ कि जो सेकंड पार्ट है फॉर्म का, वहाँ पर जो आपको अपना परसेंटेज ऑफ क्लासेस टेकन आपको लगाना है, तो उसके साथ में आपको अपना जो टाइम टेबल मिलता है वो आपको ज़रूर लगाना है, जिससे कि ये पता चले कि आपका वर्कलोड कितना है और आपने जो छुट्टियाँ ली हैं उसमें आपकी कितनी क्लासेस सफ़र हुई। तो उसकी गणना जो है वो आपको बहुत अच्छे से करनी है। और आप ये जो आपका टाइम टेबल है ये प्रिंसिपल के द्वारा या आईक्यूएसी के कोऑर्डिनेटर के द्वारा ये साइन होगा, उसके ऊपर स्टैंप लगेगा, तभी आप लगाएँगे उसको। इसके बाद कैटेगरी वन एवं कैटेगरी टू अथवा क्रियाकलाप एक एवं क्रियाकलाप दो के प्रमाण पत्र आईक्यूएसी एवं प्राचार्य द्वारा प्रमाणित होना चाहिए। तो मतलब कैटेगरी वन में तो आपका शिक्षण कार्य आता है और कैटेगरी टू में आपके को करिकुलर एक्टिविटीज़ आती हैं। तो ये सब इसके से रिलेटेड जितने भी आप सर्टिफिकेट्स लगाएँगे, ये या तो आईक्यूएसी प्रमाणित करेगी आपकी या आप, या आपके प्राचार्य प्रमाणित करेंगे। अब जो एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है वो ये है कि orientation course, refresher course, short term course इत्यादि यूजीसी द्वारा मान्यता प्राप्त एचआरडीसी अथवा Pandit Madan Mohan Malaviya national mission on teachers training एवं स्वयं केंद्रों के द्वारा किया गया होना चाहिए। इसका मतलब ये हुआ कि जो भी आप ओरिएंटेशन कोर्स कर रहे हैं या रिफ्रेशर कोर्स कर रहे हैं या शॉर्ट टर्म कोर्स कर रहे हैं, वो कहाँ से आप कर सकते हैं? या तो आप एकेडमिक स्टाफ कॉलेज जो कि यूजीसी द्वारा मान्यता प्राप्त है, पहले उनको एकेडमिक स्टाफ कॉलेज कहते थे, अब एचआरडीसी कहते हैं उनको, ह्यूमन रिसोर्स डेवलपमेंट सेंटर अब उनको बोलते हैं, नया नाम उनका ये हो गया है। या फिर Pandit Madan Mohan Malaviya national mission on teachers training से मान्यता प्राप्त होना चाहिए, या फिर आप स्वयं पोर्टल से कर लीजिए। इसके अलावा अगर आप किसी कॉलेज में हुई हुई कोई कॉन्फ्रेंस, वर्कशॉप इस तरह की अटेंड करते हैं तो ज़रूरी नहीं है कि वो प्रमोशन के लिए वो आपकी फाइव डेज़ या टेन डेज़ की वर्कशॉप आपके रिफ्रेशर का काम कर जाए, भले ही उसके ऊपर लिखा हुआ हो रिफ्रेशर कोर्स। तो अगर आपका ऐसा है कि आपने किसी कॉलेज से जो कि एचआरडीसी सेंटर नहीं है या Pandit Madan Mohan Malaviya national mission on teachers training से मान्यता प्राप्त नहीं है, वहाँ से अगर आपने कोई कर लिया है और आपके पास समय है तो आप स्वयं पोर्टल से या आप नया अपना एचआरडीसी से कर लीजिए। ये बहुत इंपॉर्टेंट है। अब इसके ऊपर काफ़ी हद तक इसके ऊपर काम हो रहा है, बहुत फॉर्म्स रोके जा रहे हैं इसी के बेस पर। नेक्स्ट है, फॉर्म पर एपीआई की गणना आईक्यूएसी द्वारा लिखित एवं प्रमाणित होनी चाहिए। तो ये काम आईक्यूएसी का है, इसमें आपको नहीं करना है। हाँ, लेकिन जो आपका पार्ट है, जो आपने अपनी कैलकुलेट करी है, वो आपको अपने कॉलम में भरनी है। किसी जर्नल में शोध पत्र प्रकाशन का रीप्रिंट लगा होना चाहिए जिसमें जर्नल का मुख पृष्ठ, अब ये इंपॉर्टेंट है। पहले हम लोग क्या करते थे कि हम रिसर्च पेपर का केवल कवर पेज और लास्ट पेज लगा देते थे, हम जर्नल का कवर पेज नहीं लगाते थे। लेकिन अब उन्होंने मांगा है जर्नल का मुख पृष्ठ यानी कि कवर पेज, उसके अलावा ISSN number, UGC list number, प्रकाशन तिथि, अनुक्रमणिका यानी कि इंडेक्स, ये अवश्य शामिल होना चाहिए। मतलब मुख, अगर आपका कवर पेज पे आईएसएसएन नंबर और यूजीसी लिस्ट नंबर नहीं आ रहा तो जिस पेज पर आ रहा है वो पेज, और उसके अलावा उसका प्रकाशन तिथि कि कौन सा इशू है, नवंबर का है, दिसंबर का है, ईयर क्या है, वो सब होना चाहिए। इंडेक्स आपको पूरी लगानी है और इंडेक्स में आपका पेपर जहाँ पर है वो आपको हाईलाइट करके लगाना है और केवल सारांश मान्य नहीं होगा, आपको पूरा पेपर अपना लगाना है। मतलब अगर आपका 20 पेज का पेपर है तो आपको 20 के 20 पेज प्लस 4-5 पेज ये ऊपर वाले ये सब लगाने हैं। थॉमसन रॉयटर्स की सूची के अनुसार निर्धारित प्रभावक कारक या इम्पैक्ट फैक्टर ही मान्य होगा। अगर आप थॉमसन रॉयटर्स की का इम्पैक्ट फैक्टर क्लेम कर रहे हैं तो इसके लिए आपको उसका प्रूफ भी लगाना पड़ेगा। क्लैरिवेट की वेबसाइट पे जाकर आपको जो आपका जिस ईयर में आपका पेपर छपा है उस ईयर का आपको इम्पैक्ट फैक्टर की लिस्ट निकाल करके उसमें अपना आपको हाईलाइट करके आपको लगाना पड़ेगा, अन्यथा ये माना जाएगा कि उसका कोई इम्पैक्ट फैक्टर आपके जर्नल का या पेपर का नहीं है। ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि थॉमसन रॉयटर्स के अलावा और कोई इम्पैक्ट फैक्टर मान्य नहीं होगा। किसी संपादित पुस्तक में अध्याय अथवा पुस्तक प्रकाशन का रीप्रिंट लगा होना चाहिए। अब इसमें क्या-क्या चाहिए आपको, अगर आपका कोई चैप्टर इन बुक है या आपकी कोई बुक है तो उसमें क्या होना चाहिए? उसमें एक तो पुस्तक का मुखपृष्ठ होना चाहिए, आईएसबीएन नंबर होना चाहिए, प्रकाशन की तिथि होनी चाहिए, अनुक्रमणिका यानी कि इंडेक्स होना चाहिए, और अगर आपका चैप्टर है तो चैप्टर ज़रूर होना चाहिए पूरा का पूरा, और अगर कंप्लीट बुक है तो केवल इंडेक्स में आपका काम चल जाएगा, और अगर चैप्टर है तो आपको पूरा चैप्टर भी लगाना पड़ेगा। आईसीटी के माध्यम से शिक्षण क्रियाकलाप का स्पष्ट उल्लेख चार चतुर्थांश में क्रेडिट अंकों के साथ किया जाना चाहिए। मतलब अगर आप आईसीटी के माध्यम से कुछ शिक्षण क्रियाकलाप कर रहे हैं, आपने वीडियोस बनाए हैं, ट्यूटोरियल्स बनाए हैं, तो वो फोर क्वाड्रेंट में जो क्रेडिट मिलता है उसके हिसाब से आपको करना है फॉर्म में। शोध मार्गदर्शन पीएचडी अथवा एमफिल या स्नातकोत्तर शोध प्रबंध के संबंध में विश्वविद्यालय द्वारा निर्गत प्रमाण पत्र ही मान्य होगा। मतलब कि यूनिवर्सिटी से एक लेटर बनेगा जिसमें आपकी गाइडेंस में जितने स्टूडेंट्स ने पीएचडी करी है या एमफिल करी है या पीजी डिसर्टेशन किया है, वो उनके नाम लिखे होंगे, यूनिवर्सिटी के रजिस्ट्रार उसको साइन करेंगे, वही माना जाएगा, बाकी और कुछ नहीं माना जाएगा कि अगर हम थीसिस सबमिशन का लेटर लगाएँ वो नहीं माना जाएगा। ये एक अलग से लेटर बनता है यूनिवर्सिटी से, ये आपको लेना पड़ेगा। शोध परियोजना की संस्तुति पत्र एवं समापन प्रमाण पत्र संलग्न होना चाहिए। अगर आपका कोई रिसर्च प्रोजेक्ट है तो उसका जो संस्तुति पत्र आता है, लेटर ऑफ अप्रूवल आता है, वो आपको लगाना है। और अगर आपका ख़त्म हो गया है प्रोजेक्ट तो उसका यूटिलाइजेशन सर्टिफिकेट, समापन प्रमाण पत्र आपको लगाना होगा। अगर आप यूटिलाइजेशन सर्टिफिकेट नहीं लगाएँगे तो फिर वो ऑनगोइंग प्रोजेक्ट में जाएगा, कंप्लीटेड रिसर्च प्रोजेक्ट में नहीं जाएगा। यदि अर्हता अवधि कई महाविद्यालयों में व्यतीत हुआ है तो संबंधित अवधि का प्रमाण पत्र संबंधित महाविद्यालय द्वारा निर्गत होना चाहिए। तो अगर आपके जो एलिजिबिलिटी पीरियड है आपका वो कई कॉलेजेस में हुआ है, आपका ट्रांसफ़र हो गया है या कोई और कारण रहा है, तो उस अवधि के जो प्रमाण पत्र है ना वो आपको अपने उसी कॉलेज से लेने पड़ेंगे जो आपका कॉलेज था जहाँ पे आपका वो पीरियड स्पेंड हुआ है, वहीं से आपको उस अवधि के प्रमाण पत्र लेने होंगे। आपका जो प्रेजेंट कॉलेज है वहाँ के प्रमाण पत्र यहाँ पर नहीं लगेंगे। विभिन्न महाविद्यालयों में स्थानांतरण का शासनादेशों तथा प्रभार प्रमाण पत्रों के साथ पूरा उल्लेख होना चाहिए। अगर आप राजकीय महाविद्यालय में हैं तो आपके ट्रांसफर्स होते रहते हैं तो उनके रिलीविंग ऑर्डर्स वगैरह वो सब होना चाहिए, जो ट्रांसफ़र ऑर्डर आया है वो होना चाहिए। इसी प्रकार से जो एडेड कॉलेजेस हैं उसमें कुछ लोग जो ट्रांसफ़र लेते हैं तो उसमें जो जितने भी लेटर्स हैं इशू हुए हैं, ट्रांसफ़र ऑर्डर है, रिलीविंग सर्टिफिकेट है आपका और कार्यभार के जो प्रमाण पत्र हैं बाकी के, ये सारा होना चाहिए। नए कॉलेज की ज्वाइनिंग रिपोर्ट, ये सब आपको बहुत ध्यान से लगानी है। यदि अर्हता अवधि में किसी प्रकार का अवकाश लिया है तो उसके स्वीकृति पत्र सहित समस्त अभिलेख लगाना आवश्यक है। अब अवकाश यहाँ पे सिंपल C L, P L और डी एल की बात नहीं है यहाँ पर। ये जो अवकाश हैं ये विशेष अवकाश हैं, जैसे कि मातृत्व अवकाश या मैटरनिटी लीव है, या फिर कोई मेडिकल लीव किसी को लेनी पड़ी है किसी कारणवश, या फिर बहुत लंबी अगर कोई पीएल लेता है, मतलब 10 दिन से अधिक अगर कोई पीएल लेता है उस केस में, या फिर चाइल्ड केयर लीव अगर महिलाएँ लेती हैं तो उनके आपको स्वीकृति पत्र और बाकी के कागज़ उनके आपको लगाने पड़ेंगे। उस स्वीकृति पत्र लगाएँगे, उसके बाद जब आप ज्वाइन करते हैं तो वो ज्वाइनिंग लेटर भी आपको यहाँ पे लगाना होगा।
और अगर सेवा में आने के बाद आपके नाम में परिवर्तन हुआ है, महिलाओं के केस में ज़्यादा होता है कि आफ्टर मैरिज उनका नाम चेंज होता है, तो उसके लिए आपको अपना जो भी अभिलेख है वो आपको लगाना होगा। सेल्फ डिक्लेरेशन या नोटराइज्ड एफिडेविट आपको लगाना होगा। पूर्व सेवा जोड़कर के करियर एडवांसमेंट के लाभ हेतु पूर्व सेवा के समस्त अभिलेख, पूर्व सेवा में नियुक्ति, नियमानुसार पूर्व सेवा छोड़े जाने के साक्ष्य, पूर्व सेवा का प्रमाणित वेतन, पूर्व सेवा की सेवा पुस्तिका की संबंधित प्राचार्य द्वारा प्रमाणित प्रति, वर्तमान सेवा की सेवा पुस्तिका की प्रमाणित प्रति आवश्यक रूप से लगाना होगा। मतलब अगर कोई दूसरे कॉलेज से आया, मतलब गवर्नमेंट कॉलेज से अगर कोई एडेड कॉलेज में आया है या वाइस वर्सा, तो उस केस में आपको सभी जितनी भी अभिलेख हैं, जो आपकी ज्वाइनिंग रिपोर्ट्स हैं, आप उनका लाभ लेना चाहते हैं अपनी करियर एडवांसमेंट में, तो उसके लिए आपको सारे कागज़ अपने प्रॉपर एक सीक्वेंस में लगाकर आपको लगाने होंगे और साथ ही साथ आपको अपनी पुरानी पिछले कॉलेज की जो सेवा पुस्तिका है वो भी उसकी जो फोटोकॉपी है वो आपको अपने पिछले प्राचार्य से, पिछले कॉलेज के प्राचार्य से आपको प्रमाणित करा करके, उससे साइन करा के या अटेस्ट करा के आप उसको लगा सकते हैं। लगाना है बल्कि आपको, वो मैंडेटरी है। तो ये तो दिशा निर्देश थे इस। तो अब हम फॉर्म पर आते हैं जो हमें प्रेषित किया गया है हमारे उत्तर प्रदेश उच्च शिक्षा निदेशालय के द्वारा। तो उसका जो फॉर्म का पहला पार्ट है जिसमें पर्सनल डेटा आता है। तो इसमें सबसे पहले application for the promotion of, अब कौन से लेवल में आपका promotion आप लेना चाह रहे हैं, तो कंसर्न्ड लेवल आपको टिक करना होगा। अगर आपका पहला promotion है Assistant Professor Stage two के लिए आप प्रोफेशन आप फॉर्म भर रहे हैं तो आप वो टिक कर दीजिए। Stage three के लिए भर रहे हैं तो वो भर दीजिए, Stage four के लिए कर रहे हैं तो वो भर दीजिए, और Professor के लिए कर रहे हैं तो वो भर दीजिए। ये जो भी आपका लेवल ऑफ promotion है आपको वो यहाँ पे भरना पड़ेगा। Then name in block letters, यानी कि कैपिटल लेटर्स में आपको यहाँ पे अपना नाम टाइप करना है। उसके बाद uh, आपको अपने फादर का अथवा मदर का अथवा हस्बैंड का, मैरिड लेडीज़ के केस में हस्बैंड का नाम आपको लिखना होगा। इसके बाद आपका सब्जेक्ट क्या है वो आपको लिखना है। आपको अपना मोबाइल नंबर लिखना है, ईमेल आईडी आपको लिखनी है। यहाँ पे आपको अपने कॉलेज का नाम और पता लिखना है। उसके बाद आपके कॉलेज की वेबसाइट आपको मेंशन करनी है।
नेक्स्ट आपको कॉलेज का जो अगर आपका नैक से एक्रेडिटेशन हो गया है तो वो लिखना है और आपका ये जो इस समय जो एक्रेडिटेशन है वो कब तक वैलिड है वो डेट आपको लिखनी है। इसके बाद current designation and academic level and pay, आपका जो इस समय डेजिग्नेशन है, जो भी आपका Academic Level है वो आपको लिखना है। सैलरी में आपको बेसिक सैलरी लिखनी है, यहाँ पे पे में आपको बेसिक सैलरी लिखनी है क्योंकि जो भी कैलकुलेशन होता है वो बेसिक पे के अकॉर्डिंग होता है। और अगर आपका पिछला कोई promotion हो चुका है तो उसके लेटर्स आपको यहाँ पर लगाने हैं, तो यहाँ पर अनेक्सर नंबर आप डाल दीजिएगा, जो भी क्रम आपका आएगा उसके अनुसार आप यहाँ पे CAS promotion का अनेक्सर नंबर यहाँ पे लेटर्स लगा के डाल दीजिएगा। इसके बाद है date of first joining as regular in aided college. यहाँ पे आपको ज्वाइनिंग लेटर, यहाँ पे आप अपनी डेट डाल देंगे और उसके बाद आपको अपना ज्वाइनिंग लेटर की या ज्वाइनिंग रिपोर्ट की आपको एक फोटोकॉपी यहाँ पे लगानी है, तो अनेक्सर नंबर उसका भी डालेंगे आप। आप किस पोजीशन Academic Level में कौन सी पोजीशन के लिए आप एप्लीकेंट हो, 11, 12, 13 या 14, वो आप यहाँ पे लिख देंगे। Date of eligibility for promotion, मतलब जो आपकी डेट ऑफ ज्वाइनिंग है, अगर आपका पहला promotion है तो उसके चार साल बाद, पाँच साल बाद, छः साल बाद सेम डेट, मतलब जो भी आपका ईयर है उसमें प्लस फोर आप करके या फाइव करके आप सेम डेट यहाँ पर डाल देंगे। इसके बाद order number and date of last promotion if applicable, अगर आपका पहले कोई promotion हो चुका है तो डेट ऑफ promotion तो वही रहेगी जो आपकी एलिजिबिलिटी डेट होती है, डेट ऑफ promotion तो आमतौर पे वही रहती है। और ऑर्डर नंबर जो लेटर आपको मिला है सैलरी फिक्सेशन का, ऑर्डर नंबर उस लेटर का डलेगा और साथ ही साथ उस लेटर की जो डेट है वो भी आपको डालनी होगी। फिर असेसमेंट पीरियड आ जाता है। असेसमेंट पीरियड जो अगर आपकी डेट, आपका पहला promotion है तो जो आपकी डेट ऑफ ज्वाइनिंग है उससे लेकर के चार साल या पाँच साल बाद जो डेट है, सपोज किसी की डेट है पच्चीस मई दो हज़ार अठारह में मान लीजिए किसी ने ज्वाइन करा, वो पीएचडी होल्डर है, तो 25 मई 2018 से 24 मई 2022 तक उसका असेसमेंट पीरियड हो जाएगा पहले promotion के लिए, एक दिन कम, क्योंकि जो 25 तारीख है उस दिन तो वो एलिजिबल हो गया अपने promotion के लिए। तो असेसमेंट पीरियड हमेशा एक दिन पहले आप लिखते हैं। इसके बाद जो भी required refresher course, orientation course या शॉर्ट टर्म कोर्स आपने किया है वो आपको उनकी डेट लिखनी है यहाँ पर और उनकी लिस्ट आपको बनानी है।
इसके बाद है date of award of professional degree. ये प्रोफेशनल कोर्सेज के केस में जैसे कि एलएलएम की डिग्री हो जाती है लॉ वालों के केस में, या एमफिल अगर किसी ने कराया तो एमफिल की डिग्री की जो डेट ऑफ अवार्ड है वो, और अगर पीएचडी है तो पीएचडी की डेट ऑफ अवार्ड आपको यहाँ पे लिखनी पड़ेगी। एमफिल और पीएचडी की केस में एग्जीक्यूटिव काउंसिल की जो मीटिंग होती है, अगर वो आपके पास उसकी डेट है तो आप वो भी डाल सकते हैं, परंतु उसके लिए आपको प्रोविजनल सर्टिफिकेट अपना पीएचडी का या एमफिल का लगाना पड़ेगा। अन्यथा आपकी जो डिग्री है उसके ऊपर जो डेट लिखी है, डेट ऑफ अवार्ड, आप वो डेट लिख दीजिए अगर आपके पास एग्जीक्यूटिव काउंसिल की मीटिंग वाले आपके पास डेट नहीं है और उसका प्रमाण नहीं है। यहाँ पर आपको annexure number and page number आपको मेंशन करना पड़ेगा। Then date and place of birth, date of birth, आप अपनी डेट ऑफ बर्थ लिख दीजिए as per high school record, जो आपकी टेंथ की मार्कशीट या सर्टिफिकेट है उसके अनुसार जो आपका डेट ऑफ बर्थ है वो लिख दीजिए और आपका प्लेस ऑफ बर्थ आप लिख दीजिए और यहाँ पर भी आपको अनेक्जर नंबर लगाना होगा। देन आपका सेक्स, आप मेल हैं तो मेल और फीमेल हैं तो फीमेल। नेशनैलिटी इंडियन, अगर आप एस सी, एस टी या ओ बी सी कैटेगरी में हैं तो आप अपनी मेंशन कीजिए, उसके साथ साथ आपको अपना जाति प्रमाण पत्र लगाना पड़ेगा। इसके बाद आपका पोस्टल एड्रेस, जो जिस पते पर आप इस समय रहते हैं, वर्तमान पता, वो आपको with district, state and pin code आपको लिखना होगा। उसके बाद है परमानेंट एड्रेस। परमानेंट एड्रेस अगर सेम है तो सेम कॉपी कर दीजिए, अगर डिफरेंट है तो अपना पता यहाँ पर जो भी रेलिवेंट है वो आप यहाँ पर लिख दीजिए। तो नेक्स्ट आता है हमारा एकेडमिक क्वालिफिकेशन, जिसमें हाई स्कूल से लेके पोस्ट ग्रेजुएशन तक का आपको अपने रिकॉर्ड लगाना है। यहाँ पर एनेक्जर नंबर और पेज नंबर मेंशन्ड है, आपको देना है यहाँ पर। तो सबसे पहले मैट्रिकुलेशन या हाई स्कूल, आपके बोर्ड का नाम, फिर किस वर्ष में आपने पास किया है, आपकी डिवीज़न क्या थी, आपके सब्जेक्ट्स क्या थे, और कोई और रिमार्क अगर आपको देना है यहाँ पर तो आप दे सकते हैं। अगर किसी की कोई पोजीशन आई है बोर्ड में तो वो भी आप दे सकते हैं। देन इंटरमीडिएट सेम आपको बोर्ड लिखना है, ईयर ऑफ पासिंग लिखना है, आपकी डिवीजन, आपके सब्जेक्ट्स, और अगर कोई रिमार्क या रैंक अगर आपकी है तो आप लिख सकते हैं। उसके बाद B A, B S C, B com या उसके इक्विवेलेंट अगर आपने कुछ किया है तो वहाँ पे आपको यूनिवर्सिटी का नाम लिखना है। फिर आपको ईयर ऑफ पासिंग, आपने कब ग्रेजुएशन कंप्लीट किया वो लिखना है, आपकी डिवीजन क्या थी वो आपको लिखना है, आपने किन विषयों के साथ अपना ग्रेजुएशन किया वो लिखना है, अगर कोई रैंक आई है तो वो आप लिख सकते हैं। फिर M A, M S C, M com अगर आपने जिस यूनिवर्सिटी से किया है वो आपको लिखना है, ईयर ऑफ पासिंग लिखना है, डिवीज़न या ग्रेड लिखना है, सब्जेक्ट्स लिखने हैं और सब्जेक्ट लिखना है और आपकी अगर कोई पोजीशन आई है तो आपको वो लिखनी है। अगर कोई और इसके समकक्ष अगर आपकी कोई और क्वालिफिकेशन है तो वो भी आप यहाँ पर मेंशन कर सकते हैं एनी अदर में। अगर बीटेक वगैरह अगर आपने किया है तो कर सकते हैं वो। इसके बाद रिसर्च डिग्रीज आ जाती हैं। सबसे पहले एमफिल अगर आपने किया है तो उसका टाइटल आपके डिसर्टेशन का आपको लिखना है, आपको डेट ऑफ अवार्ड लिखनी है और आपको यूनिवर्सिटी लिखनी है। इसी प्रकार पीएचडी या डीफिल अगर आप कर रहे हैं या एलएलडी है तो उसका टाइटल आपको लिखना है, डेट ऑफ अवार्ड लिखना है, यूनिवर्सिटी लिखनी है। फिर डीएससी आ जाती है। डीएससी में अगर आपने की है या डीलिट किया है, ह्यूमैनिटीज़ के केस में डीलिट किया है तो टाइटल आपको देना है, डेट ऑफ अवार्ड देना है, यूनिवर्सिटी आपको लिखनी है। अगर कोई और रिसर्च डिग्री है तो वो आपको यहाँ पर मेंशन करनी है और सबके अनेक्शन नंबर और पेज नंबर आपको यहाँ पे मेंशन करने हैं। इसके बाद नेट, जेआरएफ, स्लेट, गेट वगैरह का आ जाता है। अनेक्शन नंबर और पेज नंबर आपको देना है। तो सबसे पहले तो आपको टेस्ट का नाम लिखना है, किस बॉडी ने उसको कंडक्ट किया, किस महीने में और वर्ष में ये हुआ। जैसे नेट साल में दो बार होता है, एक बार जून और एक दिसंबर, तो वो जून ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री या ट्वेंटी ट्वेंटी वन जो भी है आपको वो लिखना है। फिर रोल नंबर आपको लिखना है, फिर सब्जेक्ट लिखना है, अगर एप्लीकेबल है तो स्कोर आपको लिखना है, क्योंकि पहले नेट में स्कोर नहीं आता था, अब स्कोर आता है या परसेंटाइल आती है, तो वो आपको मेंशन करनी है। अब हम आते हैं सर्विस रिकॉर्ड पर। अब सर्विस रिकॉर्ड में जो राजकीय महाविद्यालय हैं वहाँ पर तो ट्रांसफ़र होता रहता है, लेकिन जो गवर्नमेंट एडेड कॉलेजेस है वहाँ पर ट्रांसफ़र नहीं होता है। तो ऐसे में बहुत से लोगों को ये डाउट रहता है कि हम सर्विस रिकॉर्ड में क्या डालेंगे। तो उसके लिए सबसे पहले सीरियल नंबर वन पे आपका जो पोस्ट या डेजिग्नेशन होता है वहाँ पर आपको ये लिखना है कि आपने किस पोस्ट पर ज्वाइन किया था। मतलब आपने Assistant Professor की पोस्ट पर Assistant Professor Stage वन पे आपने ज्वाइन किया था। फिर आप अपना नेम ऑफ कॉलेज लिखेंगे। डेट ऑफ ज्वाइनिंग में जो भी आपकी डेट ऑफ ज्वाइनिंग है आपको वो लिखनी है। डेट ऑफ लीविंग में आपको कोई डेट नहीं डालनी है, वहाँ पे आप लिख दीजिए कंटिन्यूड। उसके बाद आपका पे स्केल या पे बैंड और एजीपी आपको डालना है। रीज़न ऑफ लीविंग में आप not applicable लिख दीजिए। मेजर अचीवमेंट में अगर आपका कोई मेजर अचीवमेंट है, फॉर एग्जांपल इस ड्यूरेशन में आपने मान लीजिए पीएचडी आपने कंप्लीट की है, या आपको कोई प्रोजेक्ट सैंक्शन हुआ है, या आपको कोई अवार्ड मिला है, वो आप यहाँ पे डाल सकते हैं।
उसके बाद सेकेंड नंबर पे जो गवर्नमेंट जो एडेड कॉलेज वाले हैं उनके लिए अगर उनका एक और promotion हो चुका है उनका, तो आप यहाँ पे जो आपका सेकंड स्टेज आ जाती है assistant professor stage two, name of college, आपका जो कॉलेज का नाम है वो लिखिए। ज्वाइनिंग में जिस दिन से आपको promotion मिला, मतलब जो आपकी date of eligibility for promotion थी, आप वो लिख दीजिए। लीविंग में आप लिख दीजिए कंटिन्यूड एज या कंटिन्यूड लिख दीजिए। फिर यहाँ पे आपका एजीपी आ जाएगा। Reason of leaving not applicable, आप यहाँ पे सिंपली uh, या फिर या तो not applicable लिख दीजिए दोनों में, या फिर आप लिख सकते हैं कंटिन्यूड एज uh, जो आपका नेक्स्ट लेवल है, like assistant professor stage two, assistant professor stage three, इस तरीके से आप लिख दीजिए। और अगर कोई मेजर अचीवमेंट है तो वो लिख दीजिए। ये तो हो गया एडेड कॉलेज वालों के लिए जिनका कोई ट्रांसफ़र नहीं हुआ है। जो राजकीय महाविद्यालय वाले हैं या गवर्नमेंट कॉलेज वाले हैं उन लोग के ट्रांसफ़र्स होते रहते हैं, तो वो उनका जो रीज़न ऑफ लीविंग है वहाँ पर उनका ट्रांसफ़र टू जो भी कॉलेज का नाम है वो आ जाएगा। फिर आपकी date of joining, date of leaving, वो सब यहाँ पर आपको डालनी पड़ेगी। इसी प्रकार से जो एडेड कॉलेजेस में कुछ लोग ट्रांसफ़र लेते हैं तो उनको अगर उनके प्रमोशंस हुए हैं अपने पेरेंट कॉलेज में, मतलब जहाँ पे उन्होंने ज्वाइन किया था वहाँ पर उनका एक एक या दो promotion हो चुका है, तो वो अपना यहाँ पे लिख देंगे जैसे अभी पहले बताया था उस तरीके से, और फिर उनका जो ट्रांसफ़र हुआ है वो डिटेल्स आपको यहाँ पर भरनी है। और साथ ही साथ इस चीज़ का आपको ध्यान लगा रखना है यहाँ पर कि आपको ज्वाइनिंग रिपोर्ट्स सारी लगानी है। अब जब यहाँ पे आपका सर्विस रिकॉर्ड आता है तो सर्विस रिकॉर्ड में सबसे पहले आपको आपकी जो प्रथम नियुक्ति हुई है उसके सापेक्ष आपको सबसे पहले आयोग से जो चयन पत्र आपको मिलता है, मतलब आपका जो लेटर है जिसमें आपका बताया जाता है कि आपका इस कॉलेज में आपका पोस्टिंग हुई है, वो लेटर आपको लगाना है। उसके बाद आपको कॉलेज की तरफ से एक लेटर मिलता है, वो आपको लगाना है। उसके बाद आपको अपनी ज्वाइनिंग रिपोर्ट लगानी है और उसके बाद अगर आपके कोई प्रमोशंस हुए हैं तो वो लगाने हैं। अगर आपका ट्रांसफ़र हुआ है तो ट्रांसफ़र में अगर आपका जो गवर्नमेंट डिग्री कॉलेज है वहाँ पर तो गवर्नमेंट ऑर्डर आता है ट्रांसफ़र का, आपको वो लगाना है और उसके साथ रिलीविंग लेटर लगाना है। और फिर आपने जहाँ दूसरे कॉलेज में ज्वाइन किया वो आपको अपना ज्वाइनिंग लेटर लगाना है। जबकि जो एडेड कॉलेज वाले हैं उन लोगों को भी अपना जो गवर्नमेंट ऑर्डर जो रिलीज़ होता है वो लगाना है। उस लिस्ट में आपको अपने नाम को हाईलाइट करना होगा। उसके बाद आपको रिलीविंग ऑर्डर लगाना है अपने पुराने कॉलेज का। उसके बाद आपको आपके नए कॉलेज का ज्वाइनिंग लेटर लगाना है।
और साथ ही साथ दोनों ही केसेस में आपको अपने पिछले कॉलेज की जो सर्विस बुक है, वो आपको उसकी फ़ोटोकॉपी आपको ज़रूर लगानी है। पिछले कॉलेज की सर्विस बुक की फ़ोटोकॉपी आपको यहाँ पर ज़रूर लगानी है सेल्फ अटेस्ट करके। और नए कॉलेज की तो कॉलेज ही आपका जो भी कॉलेज है जिसमें आप इस समय पर हैं वो आपको लगा करके देगा बाद में। और रीज़न ऑफ़ लीविंग में जिन लोग का ट्रांसफ़र केस है उनका ट्रांसफ़र केस हो जाएगा। अच्छा, कई बार ऐसा देखने में आता है कि सपोज़ कीजिए किसी की पहले ज्वाइनिंग हो गई गवर्नमेंट कॉलेज में, उसने एक डेढ़ साल या दो साल या कुछ महीने उसने वहाँ पे जॉब करी, फिर उसका सिलेक्शन हो गया कमीशन के द्वारा नॉन एडेड कॉलेज में। तो बहुत से लोग फिर नॉन एडेड कॉलेज में आ जाते हैं, मतलब तो उस केस में क्या होगा कि आप अगर उस सेवा का लाभ लेना चाहते हैं, क्योंकि वो भी एक रेगुलर सर्विस थी आपकी, तो उस केस में भी सेम प्रोसीजर है, आपको वो पूरा का पूरा आपको यहाँ पर फॉलो करना पड़ेगा। अगर आप उस सेवा का लाभ यहाँ पर अपने प्रमोशंस वगैरह में आप लेना चाहते हैं तो आपको यहाँ पे पूरा दिखाना पड़ेगा अगर आपकी जॉब कंटिन्यूएशन में है तो। मतलब आपको पूरा अपना पेपर वर्क यहाँ पे करना है, आपको सारे कागज़ लगाने हैं। इसके बाद बात आ जाती है पीरियड ऑफ टीचिंग एक्सपीरियंस की। पीजी क्लासेस में कितने वर्ष का शिक्षण अनुभव है आपका वो लिखना है, और यूजी क्लासेस में कितना शिक्षण अनुभव है वो आपको लिखना है। अब यहाँ पे हमारे बहुत से साथी ऐसे हैं जो मानदेय पर थे और फिर वो रेगुलराइज हो गए हैं, तो उनको हालाँकि प्रमोशन में अपनी मानदेय की सर्विस का कोई फ़ायदा नहीं मिलेगा, लेकिन जहाँ टीचिंग एक्सपीरियंस की बात आती है तो जो उनके मानदेय के कागज़ हैं, मानदेय में सिलेक्शन के जो उनके कागज़ हैं वो अपने लगा सकते हैं यहाँ पर, तो उसके हिसाब से उनका शिक्षण अनुभव जो है वो ऐड ऑन हो जाएगा। अच्छा, जो मानदेय शिक्षक हैं वो सर्विस रिकॉर्ड में सबसे पहले अपना मानदेय शिक्षक का अनुभव भी लिख सकते हैं। हालाँकि प्रमोशन में उनको कोई फ़ायदा नहीं मिल रहा है, लेकिन फिर भी अगर वो चाहें तो वो मानदेय का, क्योंकि उनको पेपर्स तो अपने लगाने ही हैं, टीचिंग एक्सपीरियंस के लिए लगाने हैं, तो वो यहाँ पर सर्विस रिकॉर्ड में भी उसको लगा सकते हैं। इसके बाद है research experience excluding years spent in MPhil और पीएचडी इन ईयर्स। मतलब अगर आप एक्टिव रिसर्च कर रहे हैं या करवा रहे हैं, उस केस में आपका जो रिसर्च एक्सपीरियंस आपको लिखना है उसमें आपकी पीएचडी अवार्ड होने के बाद का समय आपको यहाँ पर लिखना होगा। पीएचडी के दौरान का समय वो आपके रिसर्च एक्सपीरियंस में नहीं आएगा।
इसके बाद है field of specialization under the subject और डिसिप्लिन। अगर इफ़ एनी का मतलब अगर आपके कोई फील्ड ऑफ स्पेशलाइजेशन है तो वो आप यहाँ पर लिख सकते हैं रिसर्च में। उसके बाद आपको अपना सिग्नेचर करना है, आपको अपना नाम लिखना है और आपकी करंट डेजिग्नेशन क्या है वो लिखनी है। मतलब Assistant Professor Stage 1 है, Assistant Professor Stage 2 है, Assistant Professor Stage 3 है या Associate Professor है, वो आपको यहाँ पर लिखना है। अब नेक्स्ट आ जाता है पार्ट टू। जो फॉर्म का पार्ट टू है इसमें आप ये देखिए कि सबसे पहले असेसमेंट पीरियड पूछा है और स्टेज पूछी है, मतलब कि आप कौन सी स्टेज से कौन सी स्टेज में जा रहे हैं और उसके लिए आपका असेसमेंट पीरियड क्या है। स्टेज वन से Stage II में जाने के लिए आप यहाँ पर स्टेज वन, यहाँ पर आप लिख देंगे stage one to stage two, और असेसमेंट पीरियड में जो आपकी डेट ऑफ ज्वाइनिंग थी उसमें आपकी योग्यता के अनुसार, मतलब अगर आपकी पीएचडी है तो चार वर्ष, अगर पीएचडी नहीं है लेकिन एमफिल है या प्रोफेशनल कोर्स में आपकी पीजी डिग्री है तो पाँच वर्ष, और अगर ना आपके पास पीएचडी है ना पीजी डिग्री है प्रोफेशनल कोर्स में और ना ही एमफिल है तो उस केस में छः वर्ष। तो डेट ऑफ ज्वाइनिंग से आपकी योग्यता के अनुसार टाइम पीरियड आप यहाँ पर डाल दीजिए और डेट का ध्यान रखिएगा कि डेट ऑफ ज्वाइनिंग से एक दिन पहले, डेट ऑफ ज्वाइनिंग टू उसमें चार, पाँच या छः साल ऐड करके जो डेट रहेगी वो बस एक दिन पहले की हो जाएगी और कुछ यहाँ पर नहीं बदलेगा। ये आपको ध्यानपूर्वक यहाँ पे लिखना है। अब यहाँ पर क्या है कि ये जो टेबल है इसमें जो हम अपनी जो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है वो हम पीछे डिस्कस करके आए हैं, वो बस यहाँ पे शॉर्ट में दिया हुआ है। तो जो आप अपना एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया जो आप फुलफिल कर रहे हैं उसका प्रूफ का पेज नंबर आपको यहाँ पे साथ में लिख देना है। यहाँ पर भी आपको प्रूफ का पेज नंबर, प्रूफ का मतलब अनेक्जर नंबर और पेज नंबर दोनों लिखना है। मतलब आपका जो सर्विस रिकॉर्ड है यहाँ पर आ जाएगा कि आपकी डेट ऑफ ज्वाइनिंग से आपको कितना समय हो गया। उसके बाद आपको पीएचडी डिग्री अगर आपकी है तो उसका प्रूफ ऑफ पेज नंबर आ जाएगा। फिर attended one orientation course of 21 days on teaching methodology अगर आपने किया है तो उसका एनेक्जर नंबर और पेज नंबर आ जाएगा। और फिर उसके बाद आपका एक रिफ्रेशर कोर्स अगर आपका है तो वो उसका पेज नंबर, प्रूफ नंबर आ जाएगा। या उसके अलावा आपने कोई वर्कशॉप्स वगैरह करी हैं उस दौरान तो उनका प्रूफ का पेज नंबर आ जाएगा। और उसके बाद promotion क्राइटेरिया दे रखा है जो हम पीछे डिस्कस करके आ चुके हैं।
फिर उसी तरीके से Stage II के लिए अगर आपके Assistant Professor stay, अ, Stage II में आपके जो है पाँच साल कंप्लीट हो गए हों तब आप नेक्स्ट लेवल पर जाएँगे, तो उसके लिए आपको जो promotion का लेटर है, आपका जो पहले promotion का लेटर है उसका आपको यहाँ पर, अ, पेज का प्रूफ नंबर, अ, देना पड़ेगा। पेज नंबर का प्रूफ यहाँ पे आप जो अनेक्शर लगाएँगे वो लगाएँगे, उसकी फोटोकॉपी जो promotion का लेटर है। उसके अलावा आपने जो रिफ्रेशर कोर्स करे हैं, कोई वर्कशॉप्स वगैरह करी हैं, जो भी यहाँ पे एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है उसका, अ, पेज नंबर लगा देंगे यहाँ पर। और फिर नेक्स्ट आते हैं अगली स्टेज पर, Selection Grade या Academic Level 12 से Associate Professor के लिए। तो इसमें आपकी तीन साल की सर्विस हो जानी चाहिए Selection Grade में। तो यहाँ पे आपका जो promotion का लेटर है Selection Grade में जो आप प्रमोट हुए हो वो यहाँ पर आपको प्रूफ लगाना है, उसका पेज नंबर डालना है। उसके बाद आप Associate Professor तब तक नहीं हो पाएँगे जब तक आपकी पीएचडी कंप्लीट ना हो। तो यहाँ पे आपको आवश्यक रूप से अपने पीएचडी का, अ, जो आपने, अ, डिग्री की कॉपी लगाई है उसका, अ, पेज नंबर आपको डालना है। उसके बाद जो यहाँ पे आपको रिफ्रेशर कोर्स करना है या वर्कशॉप्स करनी है उसके पेज नंबर आपको डालना है यहाँ पर। और फिर promotion criteria वैसे ही रहेगा जैसे हम पहले डिस्कस करके आ चुके हैं। Stage फोर्थ जो लास्ट स्टेज है Academic Level 14 के लिए, यहाँ पर आप के तीन साल हो गए होने चाहिए Associate Professor हुए हुए आपको, तो आपका जो लेटर ऑफ promotion है टू Associate Professor उसका आपको जो पेज नंबर है वो यहाँ पर लिखना है। उसके बाद पीएचडी आपकी ज़रूर होनी चाहिए, क्योंकि अगर आपकी पीएचडी नहीं है तो पहले तो आप Associate Professor ही नहीं होगे, तो उसका आपको यहाँ पर, अ, पेज नंबर लिख देना है। उसके बाद आपके कम से कम दस रिसर्च पेपर्स होने चाहिए, तो वो आपको क-, आपके पहले रिसर्च पेपर से लेकर जितने भी आपने लगाए हैं उन सब का जो, अ, पेज नंबर बैठेगा वो आपको यहाँ पे लगा देना है। यहाँ पर आपको इस वाले, अ, स्टेज में आपको कोई ओरिएंटेशन कोर्स या रिफ्रेशर कोर्स करने की ज़रूरत नहीं है, तो उसके प्रूफ की आवश्यकता नहीं है। और बाकी का जो promotion criteria है वो हम पहले डिस्कस कर चुके हैं। अब हम आते हैं फॉर्म के पार्ट थ्री पर। यहाँ पर आप ये देखेंगे कि ये टेबुलर फॉर्म में, अ, दोबारा से ये फॉर्म है। तो इसमें सबसे पहले आपको असेसमेंट पीरियड लिखना है। असेसमेंट पीरियड हमें टोटल तीन या चार जगह लिखना है, तो ये ध्यान देना है कि सब जगह सेम असेसमेंट पीरियड हो। डेट ऑफ ज्वाइनिंग से लेकर जो आपकी डेट ऑफ ज्वाइनिंग है उससे लेकर के एक दिन कम हमको लेना है असेसमेंट पीरियड में नंबर ऑफ ईयर्स ऐड करने के बाद। ये एक मैंने हाइपोथेटिकल डेट ली है just to show an example.
कि किस तरीके से लेना है। तो फॉर एग्जांपल अगर किसी की डेट ऑफ ज्वाइनिंग है 15 अक्टूबर 2018 और वो स्टेज वन से स्टेज टू में जाने के लिए वो फॉर्म ये भर रहे हैं, तो उस केस में उनका असेसमेंट पीरियड होगा 15 अक्टूबर 2018 से 14 अक्टूबर 2022। हम ये मान के चल रहे हैं कि जो कैंडिडेट है उनकी पीएचडी हुई भी है, तो उस दशा में जो उनका असेसमेंट पीरियड रहेगा वो 15 अक्टूबर 2018 से 14 अक्टूबर 2022 रहेगा, क्योंकि 15 अक्टूबर 2022 उनकी एलिजिबिलिटी डेट है जिस दिन से उनको ये प्रमोशन मिलेगा। तो उस केस में जो असेसमेंट पीरियड आप ये यहाँ पर देखेंगे कि यहाँ पे एकेडमिक ईयर में पूछा गया है, तो इस केस में इनको एकेडमिक ईयर किस तरीके से लेना है, क्योंकि इनका असेसमेंट पीरियड 15 अक्टूबर से शुरू हो गया है, तो सबसे पहले एकेडमिक ईयर 2018-19 लिखना है और उसमें डेट स्पेसिफाई कर देनी है कि 15 अक्टूबर 2018 से लेके 30 जून 2019 तक का एकेडमिक ईयर इन्होंने लिया है, वो उनको लिख देना है। और उसके बाद अगला एकेडमिक ईयर 1 जुलाई 19 से एक तीस जून 20 तक का होगा। फिर अगला एक जुलाई 2020 से एक तीस जून 2021 तक, फिर उसके बाद का 1 जुलाई 2021 से 30 जून 2022 तक। अब इसके बाद इनके तकरीबन चार महीने इनके बच जाते हैं, साढ़े तीन महीने टू बी प्रिसाइज। तो यहाँ पे ये लिख देंगे एकेडमिक ईयर ट्वेंटी टू ट्वेंटी बाईस तेईस जो है ये लिखेंगे एक जुलाई से लेकर के चौदह अक्टूबर 2022 तक। तो ये सारा इनका पीरियड इसमें आ जाएगा। कॉलम इनके दो एक्स्ट्रा यहाँ पर हो गए हैं क्योंकि दो शुरू में कुछ महीने इनके एकेडमिक ईयर के बाहर हैं और बाद के कुछ महीने एकेडमिक ईयर के बाहर हैं, तो वो कोई प्रॉब्लम नहीं है, बट नंबर ऑफ डेज और वीक्स आप उसी हिसाब से कैलकुलेट कर लीजिएगा। अब इसमें जो पहला है वो है टीचिंग परसेंटेज। टीचिंग परसेंटेज निकालनी है number of classes taught divided by total classes assigned multiplied by hundred. अब इसमें सारी क्लासेस हैं आपकी, जैसे कि ट्यूटोरियल्स हैं, आपकी प्रैक्टिकल क्लासेस हैं या कोई और टीचिंग रिलेटेड एक्टिविटी है, वो सब इसमें आता है। अब ग्रेडिंग क्राइटेरिया जो है, अगर 80 परसेंट के ऊपर है तो गुड है, 80 और 70 परसेंट के बीच में है तो सेटिस्फैक्ट्री है, और 70 परसेंट से लेस कम है तो not not satisfactory है।
अब टीचिंग डेज हमको किस तरीके से काउंट करने हैं, ये जो गजट है हमारा 2018 वाला, उसके पेज नंबर 95 पर ये टीचिंग डेज किस तरीके से कैलकुलेट करने ये दिया हुआ है। तो इसमें मोटे तौर पर आप ये देख लीजिए, दो तरीके के हमारे इंस्टीट्यूट्स हैं। जो सेंट्रल यूनिवर्सिटी है वहाँ पर फाइव डे वीक पैटर्न है, जबकि जो स्टेट यूनिवर्सिटीज़ हैं या डीम्ड यूनिवर्सिटीज़ हैं वहाँ पर सिक्स डे वीक पैटर्न होता है। तो उसी के अकॉर्डिंग कैलकुलेशन है टीचिंग और लर्निंग प्रोसेस का। अगर सिक्स डे वीक का पैटर्न फॉलो कर रहे हैं जैसे कि हमारे यहाँ होता है, तो यूनिवर्सिटी और कॉलेज में दोनों में सेम ही है। तो यहाँ पर हम थर्टी वीक्स का ड्यूरेशन ले रहे हैं, जिससे कि 180 डेज बैठते हैं। थर्टी वीक्स में 180 डेज बैठते हैं, जबकि जहाँ पे फाइव डे वीक पैटर्न है वहाँ पर 36 वीक लेते हैं तो भी 180 डेज ही बैठते हैं। तो अब 180 दिन जो है वो टीचिंग लर्निंग प्रोसेस के लिए रखे गए हैं। उसके अलावा admission, examination and preparation for examination के लिए 12 वीक्स हैं यूनिवर्सिटी के लिए, कॉलेज के लिए 10 वीक्स हैं ये सिक्स डे वीक पैटर्न में, और फाइव डे वीक पैटर्न में ये एट एट वीक्स हैं। वेकेशंस के लिए एट वीक्स हैं यूनिवर्सिटी के लिए, और कॉलेज के लिए टेन वीक्स हैं सिक्स डे पैटर्न में, और फाइव डेज पैटर्न में सिक्स सिक्स वीक्स हैं वेकेशंस के लिए। उसके अलावा दो सप्ताह लगभग निकाल दिए जाते हैं पब्लिक हॉलीडेज के। तो इस प्रकार से टोटल 52 वीक्स बैठ जाते हैं हमारे। तो ये इस तरीके से टीचिंग डेज का कैलकुलेशन होता है, तो अकॉर्डिंगली आप कर सकते हैं। अब तो कैलकुलेशन ऑफ टीचिंग परसेंटेज जो हम करेंगे, तो जो हमने पिछला टेबल देखा कि उसमें नंबर ऑफ डेज किस तरीके से कैलकुलेट हुए हैं, तो जितनी भी छुट्टी लेते हैं हम लोग उसके दो तरीके हैं आपको अपनी छुट्टियों का हिसाब किताब रखने का। एक तो ये है कि आपके विभाग में उसका एक रजिस्टर मेंटेन्ड हो, या आप अपना भी खुद कर सकते हैं जब आप छुट्टी लेते हैं। तो जो टेबल आपको बनाना है वो इस तरीके से बनाना है, जो भी सेशन इन क्वेश्चन है, जैसे मैंने ये एक एग्जाम्पल लिया है सेशन 1920 का, उसमें डेट ऑफ लीव लिखनी है, कब से कब तक आपने छुट्टी ली है, तो वो आपको डेट मेंशन कर देनी है। उसके बाद टोटल नंबर ऑफ लीव्स आप यहाँ पे लिख देंगे, तो 13 आप जैसे यहाँ पे टोटल आ रहा है। उसके बाद हफ्ते का कौन सा दिन है जिस दिन आपने छुट्टी ली है, तो वर्किंग डेज कौन सा है, मंडे है, ट्यूसडे है, या जो भी कोई दिन आ रहा है, और उसमें आपकी टोटल कितनी क्लासेस अफेक्ट हुई हैं किसी भी कार, मतलब आपकी जो भी थ्योरी प्रैक्टिकल जो भी जितने भी पीरियड थे उतनी क्लासेस आप ये मानेंगे कि आपने नहीं ली हैं, तो वो आ जाएगा। और किस प्रकार की लीव है, डीएल है, कॉम्पनसेटरी सीएल है, डीएल है, सीएल है, व्हाटएवर, या पीएल है, या कोई सी भी लीव है, वो आप यहाँ पर मेंशन कर देंगे।
तो इस प्रकार से आप ये देखिएगा कि इस टेबल में जो जोड़ आ रहा है, कितनी क्लासेस अफेक्ट हुई हैं, वो आ रहा है 41। अब ये 41 का हमको क्या करना है, ये देखिए कि total classes allotted per week है 24। टीचिंग परसेंटेज निकालने के लिए total classes allotted per week को मल्टीप्लाई करना है नंबर ऑफ वीक्स, जो कि हमने देखे हैं सिक्स डे वीक के हिसाब से 30, अगर आपका फाइव डे वीक है तो आप उसको 36 कर दीजिए। इसमें से आपको माइनस करना है total number of classes affected during leave, जितनी छुट्टियां ली हैं उसमें कितनी क्लासेस सफ़र हुई हैं जो आपने नहीं ली हैं वो आपको लिख देना है। इसको आपको डिवाइड करना है again total number of classes allotted per week multiplied by thirty। तो ये आ गया 24 गुणा तीस, ये 720 आ जाता है। इसमें से हमने टोटल जितनी हमारी क्लासेस अफेक्ट हुई हैं वो है 41, तो 720 में से 41 घटाया और इस पूरे को डिवाइड किया 720 से, तो इसका ये परसेंटेज हमारा आ गया 94.3055। सिंपल कैलकुलेशन है जो आप कर सकते हैं। नेक्स्ट पार्ट है part number two, involvement in the university और कॉलेज स्टूडेंट रिलेटेड एक्टिविटीज़ और रिसर्च एक्टिविटीज़। इसके अंदर जो चीज़ है, इसके अंदर जो ध्यान रखना है वो ये रखना है, एक तो ये सेम एकेडमिक ईयर्स में आपको देखना है जिसमें आपका असेसमेंट है, और इसमें एक और चीज़ है कि आप अगर तीन या उससे अधिक एक्टिविटीज़ में इन्वॉल्व हैं तो अच्छा है, अगर एक से दो एक्टिविटीज़ तो बहुत अच्छा है, और तीन से दो में है, तीन से दो में है तो वो सेटिस्फैक्ट्री है, और अगर किसी भी एक्टिविटी में आप इन्वॉल्व नहीं है तो वो अच्छा नहीं है। तो उस केस में अगर आपका बिलो सेटिस्फैक्ट्री स्कोर आता है तो फिर you will not be eligible for promotion, लेकिन ऐसा होता नहीं है। उसका कारण ये है कि कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो हर व्यक्ति करता है। अब इसमें टोटल हमारे पास सिक्स हेड्स हैं और ये जो सिक्स हेड्स हैं इनमें से कम से कम तीन हेड में आप ये मान के चलिए आपका इन्वॉल्वमेंट होना चाहिए। तो जो छह हेड हैं उसमें सबसे पहला है एडमिनिस्ट्रेटिव रिस्पॉन्सिबिलिटीज़, जैसे कि हेड एचओडी हो गए किसी विभाग के, या चेयरपर्सन है, या डीन है, या डायरेक्टर है, या कोऑर्डिनेटर है, या वार्डन है। तो अगर आप किसी समिति के कोऑर्डिनेटर भी हैं, फॉर एग्जांपल आप एडमिशन कमेटी के कोऑर्डिनेटर हैं तो भी, या उसके इवन आप मेंबर भी हैं, तो वो आपकी एक एडमिनिस्ट्रेटिव रिस्पॉन्सिबिलिटी आ जाती है। तो जो भी एकेडमिक सेशन है उसके नीचे आप वन टू थ्री करके आप यहाँ पे लिख दीजिए मेंबर एडमिशन कमेटी या हेड, क्योंकि सीधी सी बात है कि जो उसके कन्वीनर या कोऑर्डिनेटर होंगे वो सीनियर फैकल्टी मेंबर्स होंगे, लेकिन अगर आप मेंबर भी हैं तो भी आप उसको लिख सकते हैं। उसके बाद है एग्जामिनेशन एंड इवैल्यूएशन ड्यूटीज़। तो एग्जामिनेशन और इवैल्यूएशन ड्यूटीज़, इवैल्यूएशन में अगेन जो सीनियर फैकल्टी मेंबर्स हैं वो जाते हैं, लेकिन उसके अलावा इन्विजिलेशन ड्यूटीज़ होती हैं जो हर कोई करता है अपने कॉलेज में, तो आप वहाँ पे इन्विजिलेशन ड्यूटीज़ रख सकते हैं। अगर आप कॉलेज के इंटरनल फ्लाइंग स्क्वाड में हैं तो आप वो भी लिख सकते हैं। उसके अलावा स्टूडेंट रिलेटेड को करिकुलर एक्टिविटीज़ है, एक्सटेंशन और फील्ड बेस्ड एक्टिविटीज़ है। अब इसमें क्या क्या आता है, अगर आपने कोई अपने विभाग में स्टूडेंट क्लब बनाया हुआ है, या आप करियर काउंसलिंग सेल के मेंबर हैं, या आपने अपने विभाग के स्टूडेंट्स की स्टडी विजिट्स आप कराते हैं, स्टूडेंट्स के आप सेमिनार कराते हैं अपने विभाग में, या कोई कल्चरल कमेटी के आप मेंबर हैं, स्पोर्ट्स कमेटी के आप मेंबर हैं, आप एनसीसी ऑफिसर हैं, आप एनएसएस के इंचार्ज हैं, या कोई और कम्युनिटी सर्विस आप किसी भी हेड में स्टूडेंट्स के साथ में अगर आप कराते हैं तो वो आप यहाँ पे लिख सकते हैं। इसके अलावा है organising seminar, conference, workshop and other college university activities. अगर आप कोई सेमिनार या कॉन्फ्रेंस करा रहे हैं या स्टूडेंट्स का कोई कंपटीशन आप ऑर्गेनाइज करा रहे हैं तो वो आप यहाँ पे लिख सकते हैं। Evidence of actively involve in guiding PhD students, इसमें अगर आपके अंडर कोई पीएचडी स्कॉलर एनरोल्ड है तो उसका रजिस्ट्रेशन लेटर आपको लगाना होगा, तभी ये माना जाएगा कि there is evidence of actively guiding of students involve in PhD. इसके अलावा जो सिक्स्थ पॉइंट है, कंडक्टिंग माइनर और major research project sponsored by national और इंटरनेशनल एजेंसीज। अगर आपके पास कोई रिसर्च प्रोजेक्ट है तो आप वो भी देख सकते हैं, यहाँ पे लिख सकते हैं। अगर इस ड्यूरेशन में जो आपका असेसमेंट पीरियड है उस दौरान आपके पास कोई रिसर्च प्रोजेक्ट है। फिर नेक्स्ट जो सातवां पॉइंट है, अब ये थोड़ा कंट्रोवर्शियल हो जाता है। यहाँ पे लिखा है एटलीस्ट वन सिंगल और joint publication in peer reviewed और यूजीसी लिस्ट ऑफ जर्नल्स। मतलब कि आपका आपके असेसमेंट पीरियड के दौरान कम से कम एक रिसर्च पेपर ज़रूर होना चाहिए। तो बहुत से लोग कहते हैं क्योंकि एपीआई का रिक्वायरमेंट अब नहीं है तो हमें यहाँ पे रिसर्च पेपर्स की ज़रूरत नहीं है, और कॉलेज टीचर्स के लिए जो मिनिमम एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है जो हमने पीछे डिस्कस करा है वहाँ पे भी कोई number of research papers specified नहीं है कि आपको करना है, वो मैंडेटरी नहीं है। लेकिन क्योंकि यहाँ पे लिखा है एटलीस्ट वन सिंगल और जॉइंट पब्लिकेशन, इसका मतलब ये हुआ कि सात, हम इसको ऐसे मान के चलते हैं कि सात प्रश्न हैं हमारे पास और उन सात में से आपको तीन प्रश्न करने हैं और सातवां प्रश्न जो है अनिवार्य है। लेकिन ये कंट्रोवर्शियल है, इसके ऊपर आपकी जो अपनी IQAC है आप उसकी राय ले लें, बट मेरा मानना है कि यहाँ आपका कम से कम एक रिसर्च पेपर ज़रूर होना चाहिए उस ड्यूरेशन में। अब आते हैं ओवरऑल, अब यहाँ पे जो ग्रेडिंग है, overall grading in activity at serial number two given by IQAC, यहाँ पे आपको कुछ नहीं भरना है, ये आपकी जो IQAC है वो भरेगी। अब ये एक से ए से लेके जी तक जितनी भी एक्टिविटीज़ हैं उनमें से कुछ के सर्टिफिकेट्स, जैसे कि अगर आपका कोई पब्लिकेशन है तो उसके लिए तो आपको अपना रिसर्च पेपर पूरा लगाना पड़ेगा। अगर आप पीएचडी स्कॉलर्स को गाइड कर रहे हैं तो उसका आपको रजिस्ट्रेशन लेटर जो यूनिवर्सिटी से मिलता है पीएचडी रजिस्ट्रेशन का, वो आपको लगाना पड़ेगा। बाकी की जितनी भी एक्टिविटीज़ कॉलेज में होती हैं उनका एक ही सर्टिफिकेट आप प्रिंसिपल से, अपने कॉलेज के प्रिंसिपल से ले सकते हैं। उसी में आप ईयर मेंशन कर दें और आप किस किस कमेटी के मेंबर थे वो मेंशन करवा के एक सर्टिफिकेट बनवा लें। अलग-अलग साल का अलग-अलग सर्टिफिकेट बनवाने की आवश्यकता नहीं है। सिमिलरली जो आपका टीचिंग परसेंटेज वाला सर्टिफिकेट है वो भी आपको अपने प्रिंसिपल से ही लेना पड़ेगा। उसमें आपको मेंशन करना पड़ेगा कि आपकी कितनी क्लासेस आपको पर ईयर अलॉटेड थी और आपने उसमें से कितने क्लासेस ली हैं, तो परसेंटेज आपको कैलकुलेट करके वहाँ पे दिखाना पड़ेगा और वो सर्टिफिकेट आपको अपने प्रिंसिपल से लेना पड़ेगा। तो ये भी आप एक ही सर्टिफिकेट में जितने भी असेसमेंट ईयर्स हैं आपके उसके लिए आप एक ही सर्टिफिकेट बनवा सकते हैं, बट सर्टिफिकेट लगाना ज़रूरी है। और ये वाला जो पार्ट है टीचिंग लर्निंग परसेंटेज वाला और ये पार्ट टू, इसमें कोई भी एपीआई स्कोर नहीं है, इसमें केवल ग्रेडिंग है, गुड, सेटिस्फैक्ट्री या नॉट सेटिस्फैक्ट्री। तो यहाँ पर एपीआई बिल्कुल भी नहीं है। अब ये एक इंपॉर्टेंट नोट है जो कि फॉर्म में भी दिया हुआ है। For the purpose of assessing the grading of activity at serial number one and serial number two, all such periods of duration which have been spent by the teacher on different kinds of paid leaves such as maternity leave, child care leave, study leave, medical leave या extraordinary leave and deputation shall, shall be excluded from the grading assessment. मतलब कि अगर किसी भी प्रकार की कोई एक्स्ट्राऑर्डिनरी लीव है तो वो आपके असेसमेंट भी, ग्रेडिंग असेसमेंट में से उसको माइनस कर दिया जाता है। जैसे कि मैटरनिटी लीव है या चाइल्ड केयर लीव है या स्टडी लीव है या मेडिकल लीव है या एक्स्ट्राऑर्डिनरी लीव कोई है या डेपुटेशन पे आप गए हैं, बाहर गए हैं आप पढ़ने या आप रिसर्च पे बाहर चले गए हैं, तो वो सब इसमें से माइनस हो जाता है।
तो आपके असेसमेंट पीरियड का बाकी का जो पीरियड है उसके लिए आपका असेसमेंट होगा और वो वाला पूरा का पूरा पीरियड वो आपके उस असेसमेंट पीरियड में से माइनस हो जाएगा जिसमें आप इस प्रकार की छुट्टी पे गए थे। तो अगर कोई टीचर इस प्रकार की छुट्टी पर जाता है तो उसको कोई डिसएडवांटेज नहीं होगा कि इसने इतनी छुट्टी ले ली, ये स्टडी लीव पे चला गया, ये टीचर मैटरनिटी लीव पे चली गई या चाइल्ड केयर लीव ले लिया, उसका कोई इफेक्ट आपके प्रमोशन पे नहीं पड़ेगा। जब हम कैलकुलेशन की बात करते हैं, इन केस अगर किसी ने कोई एक्स्ट्राऑर्डिनरी लीव ली है तो उसमें आप ओरिएंटेशन प्रोग्राम या रिफ्रेशर या वर्कशॉप अटेंड करने के लिए ले सकते हैं, या कोई स्टडी लीव पर गया है वो लीव हो सकती है, या मैटरनिटी लीव पे कोई महिला गई है, या किसी ने चाइल्ड केयर लीव लिया है या मेडिकल लीव लिया है। तो सपोज़ कीजिए मैंने यहाँ पे एक एग्जाम्पल लिया कि अगर कोई रिफ्रेशर कोर्स करता है तो वो दो सप्ताह की लीव लेता है, तो total number of classes allotted per week ये हमारी चौबीस है, टोटल सप्ताह तीस है, उसमें से वो दो हफ्ते की छुट्टी पे चला गया तो तीस माइनस दो आ गया। इसमें से total number of classes affected during leave, अब ये वाली जो लीव है, है ये वो क्लासेस हैं जो ये 28 सप्ताह में, मतलब दो हफ्ते तो हमने पहले ही निकाल दिए, ये 28 सप्ताह में जो छुट्टियां ली हैं उसमें कितनी कितनी क्लासेस अफेक्ट हुई हैं वो आ गया। इसको हमको डिवाइड करना है 24 मल्टीप्लाइड बाय 30 माइनस दो से, और इसको 100 से मल्टीप्लाई करेंगे तो 24 मल्टीप्लाइड बाय 28 माइनस फोर्टी वन, ये जो क्लासेस अफेक्ट हुई हैं। तो 24 गुणा 28 आ गया छः सौ बहत्तर, छः सौ बहत्तर में से इकतालीस गए बचा 631 और ये आ गया 93.89 परसेंटेज। तो यहाँ पर हमको ये देखना है कि जो छुट्टी आपकी इस प्रकार की मेजर छुट्टियों में गई है कि मेडिकल लीव है या सीसीएल है या मैटरनिटी लीव है, ओरिएंटेशन रिफ्रेशर वर्कशॉप या डेप्यूटेशन पे आप गए हैं या स्टडी लीव ली है, तो वो वाला पीरियड का कोई नेगेटिव इम्पैक्ट आपके असेसमेंट पीरियड पे नहीं आएगा क्योंकि वो माइनस हो जाना है। उसके बाद आता है एकेडमिक और रिसर्च एक्टिविटी वाला पार्ट। अब ये जो हमारा फॉर्म यूपीएचईडी ने जो प्रेषित किया है, जो निदेशालय से आया है, इसमें स्पष्ट रूप से लिखा है applicable only for promotion of associate professor academic level 13A to professor academic level 14। इसका मतलब ये हुआ कि Associate Professor तक के प्रमोशन के लिए आपको ये वाला पार्ट भरने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन भले ही ये आपको पार्ट नहीं भरना है, ये आपको एज इट इज़ अपने फॉर्म में लगा रहने देना है, कोई भी चीज़ आप डिलीट नहीं करेंगे। और जिन लोग को आगे प्रोफेसरशिप के लिए अप्लाई करना है उन्हें ये वाला पार्ट आवश्यक रूप से भरना है।
तो इस फॉर्म में एपीआई वगैरह जो है वो सब कैलकुलेट होगी यूजीसी रेगुलेशन 2018 के हिसाब से। और इसमें के लिए जो टेबल है वो है पेज नंबर 105 पर एक टेबल दिया हुआ है, उसके हिसाब से आपको कैलकुलेट करना है। अब इसमें एक और चीज़ जो याद रखने की है वो ये है, the combined research score from the categories of 5B, मतलब कोई पॉलिसी डॉक्यूमेंट आपने बनाया है, एंड 6 इनवाइटेड लेक्चर और रिसोर्स पर्सन, रिसोर्स पर्सन और paper presentation shall have an upper capping of 30% of the total research score of the teacher concern. इसमें यहाँ पे भले ही इन्होंने बोला है कि अपर कैपिंग 30% की होगी टोटल रिसर्च स्कोर की, लेकिन जो हमारा निदेशालय जो मान रहा है वो ये कह रहा है कि प्रोफेसरशिप के लिए 110 का स्कोर है, तो 110 का 30% वो 33 पॉइंट्स मान रहे हैं। तो 5B और कैटेगरी जो 6 है उसके टोटल स्कोर 33 से ज़्यादा आप क्लेम ना करें, क्योंकि वो टोटल रिसर्च स्कोर का 30% ना लेकर के 110 का ही 30% ले रहे हैं। और दूसरी चीज़ जो आपको याद रखनी है वो ये रखनी है कि इम्पैक्ट फैक्टर केवल थॉमसन रॉयटर्स का माना जा रहा है, और अगर आप थॉमसन रॉयटर्स का इम्पैक्ट फैक्टर क्लेम कर रहे हैं तो उसके लिए आपको वैलिड प्रूफ आपको लगाना पड़ेगा। क्लैरिवेट की वेबसाइट पे जाकर कंसर्न्ड ईयर का इम्पैक्ट फैक्टर आपके पर्टिकुलर जर्नल का आपको डाउनलोड करके लगाना पड़ेगा। और उसके साथ साथ जो इम्पोर्टेंट चीज़ है वो ये है कि जो आप रिसर्च स्कोर क्लेम करेंगे वो कम से कम आपको तीन कैटेगरीज में से लेना है। छह कैटेगरीज हैं टोटल, उसमें से तीन कैटेगरी में कम से कम आपको अपने 110 पॉइंट पूरे करने। ये कहीं पे भी कोई क्राइटेरिया नहीं है कि किस कैटेगरी में से आपको कितने पॉइंट लेने हैं। आप किसी भी कैटेगरी से कितने भी पॉइंट ले सकते हैं, लेकिन कम से कम तीन कैटेगरी में आपके पॉइंट होने चाहिए। ये चीज़ का आपको ध्यान रखना है। और साथ ही साथ एक चीज़ का और ध्यान रखना है कि असेसमेंट पीरियड के दौरान आपके कम से कम 60 पॉइंट होने चाहिए। और टोटल आपकी जब से आपकी जॉब स्टार्ट हुई है तब से लेके अब तक आपके 110 पॉइंट होने चाहिए जब आप प्रोफेसरशिप के लिए जा रहे हो। ये भी एक थोड़ा सा आपको ध्यान रखना पड़ेगा यहाँ पर। तो फर्स्ट कैटेगरी है रिसर्च पेपर्स इन जर्नल्स। इसमें आपको टाइटल डालना है अपने रिसर्च पेपर का, साथ ही साथ उसका पेज नंबर डालना है, फिर आपको जर्नल का नाम डालना है, UGC care list number, UGC list का नंबर या अब यूजीसी केयर लिस्ट हो गई है उसका नंबर आपको डालना है। और अगर नहीं है तो आप आपका पेपर अगर पीयर रिव्यूड जर्नल में छपा है या रेफरीड जर्नल में छपा है तो आप लिख दीजिए peer reviewed oblique refereed journal.
किस ईयर में छपा, पेपर का आईएसएसएन नंबर आपको डालना है। Impact factor as per Thomson Reuters, अगर थॉमसन रॉयटर्स में लिस्टेड है लेकिन इम्पैक्ट फैक्टर नहीं है तो आप ज़ीरो लिख दीजिए, और अगर आपका थॉमसन रॉयटर्स में लिस्टेड नहीं है तो आप वहाँ पे डैश लगा दीजिए या नील कर दीजिए। लेकिन अगर आप थॉमसन रॉयटर्स में लिस्टेड दिखा रहे हैं तो आपको उसका प्रूफ लगाना पड़ेगा। फिर आपको टोटल नंबर ऑफ ऑथर्स लिखने हैं। इसके बाद अगर आप फर्स्ट या प्रिंसिपल ऑथर हैं या कॉरस्पॉन्डिंग ऑथर हैं तो वो आप लिखेंगे। अब यहाँ पे एक चीज़ और है, अगर आप जो फर्स्ट ऑथर है वो आपका रिसर्च स्कॉलर है और आप दूसरे, तीसरे या चौथे नंबर पर आते हैं, उस केस में आप अपने आप को फर्स्ट या प्रिंसिपल ऑथर नहीं मानेंगे। पहले 2016 तक सुपरवाइजर को प्रिंसिपल ऑथर के समकक्ष अंक मिलते थे, लेकिन अब क्या हो गया है कि अब फर्स्ट ऑथर जिसका नाम है वही है, कॉरस्पॉन्डिंग ऑथर अगर मेंशन्ड है तो उसको ही उसके मार्क्स मिलेंगे, अन्यथा नहीं मिलेंगे। उसके बाद एपीआई स्कोर आप जो क्लेम कर रहे हैं वो आपको लिखना है, फिर अनेक्सर नंबर आपको डालना है और पेज नंबर आपको डालना है। बाकी API score approve by IQAC, ये आईक्यूएसी का काम है, और API score approve by selection committee, ये सिलेक्शन कमेटी का काम है। इसके बाद है पब्लिकेशंस अदर देन जर्नल्स, जैसे कि आर्टिकल्स हो गए, बुक हो गई, चैप्टर इन बुक हो गया। तो इसमें सबसे पहले सीरियल नंबर है, उसके बाद टाइटल ऑफ द बुक या चैप्टर विद पेज नंबर है, पब्लिशर की डिटेल है, पब्लिशर आपका नेशनल है या इंटरनेशनल है, किस साल में छपी, आईएसएसएन या आईएसबीएन नंबर। अब आप कहेंगे कि, कि बुक में तो आईएसएसएन नंबर नहीं होता, लेकिन अगर आपका रिसर्च पेपर नहीं आर्टिकल छपा है किसी जर्नल में, तब उस केस में वो आईएसएसएन नंबर आएगा। इसके बाद आपको टोटल नंबर ऑफ ऑथर्स लिखने हैं, अगर आप मेन ऑथर हैं तो आपको वो लिखना है, एपीआई स्कोर जो आप क्लेम कर रहे हैं वो लिखना है, फिर अनेक्शन नंबर और पेज नंबर। जब आप बुक चैप्टर की बात कर रहे हैं तो उस केस में आपको बुक का कवर पेज लगाना है, उसमें उसका ईयर आना चाहिए, पब्लिशर की डिटेल्स आनी चाहिए, आईएसबीएन नंबर आना चाहिए, साथ ही साथ आपको पूरी इंडेक्स लगानी है उस बुक की, और आपको अपना पूरा का पूरा चैप्टर आपको उसकी कॉपी लगानी है। तो इसमें आप ये ना कहें कि नंबर ऑफ पेजेस बहुत ज़्यादा वेस्ट होंगे, आप आगे पीछे दोनों साइड पे फोटोकॉपी करा सकते हैं। लेकिन अगर आपकी कंप्लीट बुक है उस केस में आपको कवर पेज कराना है आगे पीछे दोनों तरफ से, और आपको वो वाला पेज कराना है जिस पे पब्लिशर डिटेल्स होती हैं, और साथ ही साथ आपको पूरी इंडेक्स करानी है कि इसमें क्या-क्या टॉपिक्स आपकी बुक में कवर्ड हैं।
इसके बाद ट्रांसलेशन वर्क इन इंडियन या फॉरेन लैंग्वेजेस, तो इसमें टाइटल ऑफ बुक या चैप्टर विद पेज नंबर आ जाएगा और पब्लिशर डिटेल्स आ जाएंगी। सेम जिस तरीके से बुक का है, पब्लिश आपके पब्लिशर का नेशनल है या इंटरनेशनल है, फिर उसका आईएसबीएन नंबर आ गया, टोटल नंबर ऑफ ऑथर्स कितने हैं, आप क्या मेन ऑथर हैं, मतलब आप मेन ट्रांसलेटर हैं, और एपीआई आप कितना स्कोर क्लेम कर रहे हैं, और आपका अनेक्चर नंबर और पेज नंबर। इसके बाद creation of ICT mediated teaching learning pedagogy and content and development of new and innovative courses and curricula. इस केस में डेवलपमेंट ऑफ इनोवेटिव पीडेगॉजी, आपने जो भी इनोवेटिव पीडेगॉजी बनाई है उसका आपको हाइपरलिंक भी देना है। अगर आपने कोई यूट्यूब पर लेक्चर डाला है तो उसका हाइपरलिंक आपको देना है। एपीआई स्कोर जो आप क्लेम कर रहे हैं वो लिख दीजिए, अनेक्चर नंबर और पेज नंबर, तो ये आप यहाँ पे डाल सकते हैं। फिर design of new curricula and course, जो सीनियर टीचर्स हैं जो वो लोग कई बार एकेडमिक काउंसिल में होते हैं, तो उस केस में वो लोग जब नया सिलेबस डिज़ाइन करते हैं तो उस सिलेबस का जो यूनिवर्सिटी की वेबसाइट पे अपलोडेड है उसका आपको हाइपरलिंक यहाँ पर देना है, अनेक्चर नंबर और पेज नंबर जो वो उसका फिर आपको एक प्रिंट आउट लेकर वो भी लगाना है। यहाँ पर अनेक्चर नंबर और पेज नंबर लगाना है और एपीआई स्कोर आप जो क्लेम कर रहे हैं वो आपको लगाना है यहाँ पर। इसके बाद development of MOOCs. MOOCs are massive online open courses. तो अगर आप पूरा एक चार क्वाड्रेंट में चार क्रेडिट का आप मूक्स बना रहे हैं तो उसमें आपको टाइटल देना है, उसमें हाइपरलिंक देना है जो भी आपने कंटेंट बनाया है, फिर आप जो एपीआई स्कोर क्लेम कर रहे हैं वो आपको लिखना है, अनेक्चर नंबर लिखना है और पेज नंबर, मतलब जो आपका कंट्रीब्यूशन है वो सब्जेक्ट मैटर है वो आपको यहाँ पर लगाना पड़ेगा। और हाइपरलिंक, वैलिड हाइपरलिंक होना चाहिए जिससे कि अगर कोई चेक करना चाहे तो वो देख सके उसको। फिर डेवलपमेंट ऑफ ई कंटेंट और ई बुक। ई कंटेंट बहुत से वो पोर्टल पर जो हायर एजुकेशन कमीशन का पोर्टल है उसके ऊपर भी बहुत लोगों ने अपने ई कंटेंट डाले हैं। और अगर कोई आपने ई बुक बनाई है, किसी भी यूनिवर्सिटी के लिए हो सकती है, किसी भी कोर्स के लिए हो सकती है, तो उसका आप यहाँ पे हाइपरलिंक आप दे दीजिए। उसके अलावा आप अनेक्चर नंबर, पेज नंबर उसका डाल दीजिए। अगर <coughs> ई बुक है तो उसका भी कवर पेज, इंडेक्स वगैरह आप लगा दीजिए यहाँ पर।
Then research guidance. Research guidance में नंबर ऑफ एनरोल्ड, जितने रिसर्च स्कॉलर्स असेसमेंट पीरियड के दौरान आपके अंडर एनरोल्ड हैं उनकी डिटेल्स आपको लगानी है, मतलब उनके लेटर्स ऑफ रजिस्ट्रेशन लगाने हैं। अगर डिग्री अवॉर्डेड है तो उसके लिए केवल रजिस्ट्रार का लेटर ही मान्य होगा कि आपके अंडर कितने स्टूडेंट्स को पीएचडी अवार्ड हो गई है। और अगर थीसिस सबमिटेड है तो उसके लिए भी रजिस्ट्रार का लेटर ही मान्य होगा कि आपके अंडर किसी स्टूडेंट की पीएचडी थीसिस सबमिट हुई है। उसके हिसाब से आप एपीआई स्कोर अपना लिखेंगे और अनेक्सर नंबर लगाएँगे, जो लेटर है उसका अनेक्सर नंबर और पेज नंबर आपको लगाना है। Then four B research project completed. अगर आपके अंडर कोई रिसर्च प्रोजेक्ट कंप्लीट हो गया है, उसका यूटिलाइजेशन सर्टिफिकेट वगैरह आप भेज चुके हैं तो उसका टाइटल आपको लिखना है, फंडिंग एजेंसी कित, कितने समय से कितने समय तक का था, कितनी ग्रांट थी, वो सब लिखना है। और उसका जो प्रोजेक्ट के जो लेटर्स हैं, जो प्रोजेक्ट का सैंक्शन लेटर होता है, उसके बाद आपका यूटिलाइजेशन सर्टिफिकेट है, वो आपको यहाँ पे लगाना है अनेक्सर में और उनका पेज नंबर आपको मेंशन कर, करना है। और अगर आपका रिसर्च प्रोजेक्ट ऑनगोइंग है तो उसमें उसका टाइटल, उसकी फंडिंग एजेंसी, पीरियड और कितनी ग्रांट है, और इसके एनेक्सर्स में आपको उसका सैंक्शन लेटर आपको लगाना है। Then consultancy project, again title क्या है, फंडिंग एजेंसी क्या है, पीरियड कितना है, अनेक्सर में उसका भी सैंक्शन लेटर लगाना है। और इसके बाद पेटेंट, अगर आपके अंडर कोई पेटेंट है तो उसका टाइटल, उसकी पेटेंट आपको बत, की डिटेल देनी है आपको, इंटरनेशनल है या नेशनल है, और उसका जो लेटर है अनेक्सर में आपको वो लगाना है, उसका पेज नंबर आपको लिखना है। इसके बाद अगर आपने कोई पॉलिसी डॉक्यूमेंट सबमिट किया है किसी इंटरनेशनल बॉडी को, ऑर्गेनाइजेशन को, जैसे UNO, UNESCO, world bank, IMF वगैरह, या सेंट्रल गवर्नमेंट या स्टेट गवर्नमेंट को, तो उस पॉलिसी डॉक्यूमेंट का आपको टाइटल देना है, उस बॉडी का आपको नाम लिखना है, और उससे रिलेटेड आपके पास कोई सर्टिफिकेट होगा या कुछ होगा तो वो आपको अनेक्सर में लगाना है। तो पॉलिसी डॉक्यूमेंट ये फाइव बी प्लस जो कैटेगरी सिक्स है रिसर्च पेपर प्रेजेंटेशन की, उसमें टोटल आप 33 मार्क्स क्लेम कर सकते हैं इन दोनों के मिला करके। बस यहाँ पर एक कैपिंग लगी हुई है। इसके बाद है फेलोशिप्स और अवार्ड्स। अब इसमें जो अवार्ड्स हैं या फेलोशिप्स हैं, फेलोशिप्स इसमें जैसे हम्बोल्ट्स फेलोशिप होती है साइंस में, बहुत प्रेस्टिजियस फेलोशिप है, या इंडियन साइंस कांग्रेस से फेलोशिप किसी को मिली है, तो बहुत प्रेस्टिजियस फेलोशिप्स ही यहाँ पर लगानी है। या अवार्ड्स भी जो हैं, जो स्टेट और सेंट्रल गवर्नमेंट के अवार्ड्स हैं, इसमें केवल वही माने जाएँगे जो जैसे सरस्वती सम्मान हो गया या शिक्षक श्री सम्मान हो गया, वही सम्मान इसमें माने जाएँगे। इसमें लोकल अवार्ड्स जो हैं, जो किसी क्लब के द्वारा दे दिए जाते हैं, वो नहीं माने जाएँगे।
तो इसमें अगर आपका कोई इस प्रकार का अवार्ड है तो आप उसको लिख दीजिए यहाँ पर और उसका स्कोर अकॉर्डिंगली आप टेबल में से देखकर यहाँ पे लिख सकते हैं और उसका सर्टिफिकेट आपको यहाँ पर एनेक्जर के रूप में लगाना पड़ेगा और उसका पेज नंबर आप लिख दीजिए। Then invited lecture, resource person, paper presentation, seminar, conference proceedings. तो यहाँ पे टाइटल आपके इनवाइटेड लेक्चर का या पेपर का, सेमिनार, अब सेमिनार कॉन्फ्रेंस या वर्कशॉप जो भी थी उसका टाइटल, किसने ऑर्गेनाइज करी, किसने स्पॉन्सर करी, उसके बाद लेवल क्या था, इंटरनेशनल थी, अगर इंटरनेशनल थी तो अब्रॉड थी या विद इन कंट्री थी, अब्रॉड थी तो कितने पॉइंट हैं और अगर विद इन कंट्री है तो कितने पॉइंट है, ये टेबल में से आपको देखना पड़ेगा। Then national या स्टेट या यूनिवर्सिटी लेवल की थी तो वो आपको यहाँ पर लिखना है। एपीआई स्कोर आप जो क्लेम कर रहे हैं वो, और उसके साथ आपको उसका सर्टिफिकेट लगाना होगा और सर्टिफिकेट पे आपके पेपर का टाइटल मेंशन्ड होना चाहिए। इन केस सर्टिफिकेट पे आपके पेपर का टाइटल मेंशन नहीं है तो वहाँ से जो आपको एब्स्ट्रैक्ट बुक मिली है उसमें आपका पेपर का एब्स्ट्रैक्ट होना चाहिए, तो आपको फिर वो लगा एब्स्ट्रैक्ट बुक का फोटोकॉपी आपको वहाँ पे लगानी पड़ेगी, उसका cover page and the copy of your abstract, और आपको ओरिजिनल में भी दिखानी पड़ सकती है at the time of your selection committee. A paper presentation in seminar conferences and also published as full paper in conference proceedings will be counted once. अब इस चीज़ का बहुत ध्यान रखना है कि अगर सेम पेपर आपने पब्लिश कर लिया है और आप उसके पॉइंट्स क्लेम कर रहे हैं और वही पेपर आप कहीं पर प्रेजेंट भी कर रहे हैं तो उसके पॉइंट्स आप एक ही बार क्लेम कर सकते हैं, चाहे तो वो पेपर पब्लिश में क्लेम कर सकते हैं और या फिर आप सेमिनार कॉन्फ्रेंस में आप क्लेम कर सकते हैं। एक, एक ही चीज़ का दो बार पॉइंट्स आप क्लेम नहीं करेंगे। तो आप देख लीजिए कि कहाँ पर आपकी एलिजिबिलिटी को फुलफिल कर रहा है अगर, और या फिर आपको उसके पॉइंट्स ज़्यादा मिल रहे हैं, तो जहाँ आपको फ़ायदा लगे वहाँ पर उसको क्लेम कीजिएगा। इसके बाद आता है टेबल टू यूजीसी। अब आपने जो भी एपीआई स्कोर क्लेम किया है वो आप यहाँ पे अलग-अलग कैटेगरी का एपीआई आप लिख दीजिए। जो एपीआई आईक्यूएसी अप्रूव करेगी वो लिख देगी और जो एपीआई स्क्रीनिंग कमेटी अप्रूव करेगी वो यहाँ पर लिख देगी। इसके बाद अगर कोई और रेलिवेंट इन्फॉर्मेशन है, कुछ आप देना चाहते हैं, आपका कोई सिग्निफिकेंट कंट्रीब्यूशन है या कोई आपको अवार्ड मिला है जो कि आप क्योंकि वहाँ पे अवार्ड वाले कॉलम में नहीं लिख पाए तो वो भी आप मेंशन कर सकते हैं। फिर लिस्ट ऑफ एनक्लोजर्स आपको लगानी है यहाँ पर, जो भी एनक्लोजर आप लगा रहे हैं उसका अनेक्सर नंबर और पेज नंबर आपको यहाँ पे पूरी लिस्ट देनी है। और क्योंकि फॉर्म ये वर्ड फाइल में है तो इसलिए इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी, आप नंबर ऑफ रोज आप इसमें ऐड कर सकते हैं। इसके बाद आपको डिक्लेरेशन, सेल्फ डिक्लेरेशन पे आपको यहाँ पे साइन करना है, नेम सिग्नेचर करना है, फिर नाम लिखना है और डेजिग्नेशन लिखना है। और उसके बाद ये जो report of principal and convener है ये यहाँ पर प्रिंसिपल और कन्वीनर के सिग्नेचर होंगे, स्टैंप लगेगा। तो जब हम स्कोर कैलकुलेशन की बात करते हैं कि एपीआई हमको किस तरीके से कैलकुलेट करना है, तो उसकी डिटेल्स पेज नंबर 105 और 106 पर दी हुई है, उसके लिए टेबल दिया हुआ है। और इसमें थोड़ा सा डिफरेंस है, जब हम रिसर्च पेपर का स्कोर कैलकुलेट करते हैं तो faculty of science, engineering, agriculture, medical और वेटरिनरी साइंस के लिए स्कोर अलग है और बाकी की फैकल्टीज़ के लिए अलग है। तो अगर आपका रिसर्च पेपर है यूजीसी लिस्टेड जर्नल में या पीयर रिव्यूड जर्नल में, तो फैकल्टी ऑफ साइंसेज में आपको आठ अंक मिलेंगे हर पेपर के लिए और फैकल्टी ऑफ लैंग्वेजेस या आर्ट्स या सोशल साइंसेज में आपको दस अंक मिलेंगे। इसके बाद का स्कोर दोनों ही फैकल्टीज़ के लिए सेम है। अगर बुक्स की हम बात करते हैं, अगर इंटरनेशनल पब्लिशर की बुक है, कंप्लीट बुक है तो उसके लिए बारह अंक हैं, नेशनल पब्लिशर की बुक है तो दस अंक हैं। अगर आपका चैप्टर है एडिटेड बुक में तो उसके पाँच अंक हैं। अगर आप एडिटर हैं किसी इंटरनेशनल पब्लिशर की बुक के तो उसके दस अंक हैं और अगर नेशनल पब्लिशर की बुक के आप एडिटर हैं तो उसके आठ अंक हैं। अगर ट्रांसलेशन वर्क आप कर रहे हैं तो चैप्टर या रिसर्च पेपर के तीन अंक हैं, एक चैप्टर या रिसर्च पेपर के, और कंप्लीट बुक के आठ अंक हैं। इसके बाद आईसीटी क्रिएशन में अगर आप कोई इनोवेटिव पीडेगॉजी डेवलप कर रहे हैं तो उसके पाँच अंक हैं। अगर कोई नए सिलेबस या न्यू करिकुला या कोर्स आप डेवलप कर रहे हैं या डिज़ाइन कर रहे हैं तो उसके लिए प्रति करिकुला या कोर्स आपको दो अंक मिलेंगे। अगर चार क्वाड्रेंट का आप कोई मूक डेवलप कर रहे हैं तो उसके बीस अंक हैं और अगर आपका पूरा चार क्वाड्रेंट का कोर्स नहीं है, आपने एक या दो ही क्रेडिट का आपने डिज़ाइन किया है तो उसमें प्रत्येक क्रेडिट आपको पाँच अंक मिलेंगे। MOOCs developed in four quadrant per module और लेक्चर, प्रति मॉड्यूल या लेक्चर के आपको पाँच अंक मिलेंगे। अगर आप कंटेंट राइटर हैं या सब्जेक्ट मैटर एक्सपर्ट हैं मॉड्यूल के तो उसमें आपको दो अंक मिलेंगे। कोर्स कोऑर्डिनेटर हैं मूक्स के लिए, चार क्रेडिट वाले कोर्स के लिए, तो आपको टू मार्क्स पर क्रेडिट मिलेंगे, तो कंप्लीट कोर्स के आपको एट मार्क्स मिलेंगे। ई कंटेंट में अगर आप कोई ई कंटेंट डेवलप कर रहे हैं चार क्वाड्रेंट में तो आपको बारह अंक मिलेंगे। अगर आप four quadrants per module develop कर रहे हैं तो उसके पाँच अंक मिलेंगे। Contribution to development of e content और मॉड्यूल इन कंप्लीट कोर्स और पेपर और e book at least one quadrant, तो एक क्वाड्रेंट के आपको दो अंक मिलेंगे।
Editor of e content for complete course या पेपर या ई बुक आपको टेन मार्क्स मिलेंगे। रिसर्च गाइडेंस की अगर हम बात करते हैं तो अगर पीएचडी डिग्री अवॉर्डेड है आपके अंडर तो पर स्टूडेंट टेन मार्क्स मिलेंगे आपको और अगर थीसिस सबमिटेड है तो फाइव मार्क्स मिलेंगे। एमफिल या पीजी डिजर्टेशन के लिए यहाँ पर इसका भी लेटर आपको रजिस्ट्रार से लेना पड़ेगा यूनिवर्सिटी के, उसके टू मार्क्स हैं पर डिग्री अवॉर्डेड। फिर रिसर्च प्रोजेक्ट अगर आपने कंप्लीट कर लिया है, उसका यूटिलाइजेशन सर्टिफिकेट लगा रहे हैं, उस केस में अगर आपका 10 लाख से ज़्यादा का रिसर्च प्रोजेक्ट है तो उसके 10 मार्क्स हैं और 10 लाख से कम का है तो 5 मार्क्स हैं। और रिसर्च अगर प्रोजेक्ट आपका रिसर्च प्रोजेक्ट ऑनगोइंग है तो उसमें 10 लाख से ज़्यादा का है तो पाँच अंक हैं 10 लाख से कम का है तो दो अंक हैं। फिर कंसल्टेंसी प्रोजेक्ट के तीन मार्क्स हैं, पेटेंट अगर आपका इंटरनेशनल है तो टेन है, नेशनल है तो सात है। पॉलिसी डॉक्यूमेंट इंटरनेशनल है तो दस है, नेशनल है तो सात है और स्टेट बॉडी को आपने सबमिट कराया तो चार अंक हैं। अवार्ड्स और फेलोशिप अगर इंटरनेशनल अवार्ड है तो पाँच है, नेशनल है तो सॉरी इंटरनेशनल है तो सात अंक है, नेशनल है तो पाँच अंक हैं। अब इनवाइटेड लेक्चर्स में अगर आपकी कॉन्फ्रेंस इंटरनेशनल है और बाहर जाकर आप पेपर प्रेजेंट कर रहे हैं तो उसमें आपको सेवन मार्क्स मिलेंगे। इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंस है लेकिन विद इन कंट्री आप इंडिया के में ही कहीं उसको अटेंड करते हैं तो फाइव मार्क्स हैं। नेशनल कॉन्फ्रेंस है तो थ्री मार्क्स हैं, स्टेट या यूनिवर्सिटी लेवल की है तो टू मार्क्स हैं। अब इसमें जो रिसर्च पेपर का स्कोर है उस वो किस तरीके से आपको कैलकुलेट करना है, बेस स्कोर तो हमारा आठ और दस है। अगर आपका रिसर्च पेपर पीयर रिव्यूड है या यूजीसी लिस्टेड है, इम्पैक्ट फैक्टर थॉमसन रॉयटर्स की लिस्ट के अनुसार ही होगा। अगर आपका पेपर रेफरीड जर्नल में है जिसका इम्पैक्ट फैक्टर नहीं है, रेफरीड मतलब उसके ऊपर लिखा होना चाहिए रेफरीड जर्नल, तो उसमें आप अपना जो बेस स्कोर है आठ और दस का, उसमें आप पाँच पॉइंट ऐड कर दीजिए तो आपका टोटल स्कोर हो जाएगा तेरह या पंद्रह। अगर पेपर का इम्पैक्ट फैक्टर एक से कम है, ज़ीरो और एक के बीच में, तो आप उसमें ऐड करेंगे दस पॉइंट, मतलब आठ और दस अट्ठारह और दस और दस बीस। पेपर जिसका इम्पैक्ट फैक्टर एक और दो के बीच में है वहां पे आप पंद्रह पॉइंट ऐड कर देंगे, मतलब आठ और पंद्रह तेईस और दस और पंद्रह पच्चीस। Paper with impact factor two and five, इसमें ट्वेंटी पॉइंट्स आप ऐड कर देंगे, मतलब अट्ठाईस और तीस पॉइंट का हो जाएगा। Paper with impact factor between five and ten, twenty five points add कर देंगे।
25 और 8 हो गया 33 और 25 और 10 हो गया 35। इम्पैक्ट फैक्टर अगर आपका 10 से ज़्यादा है तो उसमें आप 30 पॉइंट ऐड कर दीजिए तो 38 और 40 पॉइंट्स आपके हो जाएँगे। लेकिन अगर रिसर्च पेपर, अब ये तो हो गया total score of the paper. अगर दो ऑथर हैं किसी पेपर में तो दोनों को ही 70% अंक मिलेंगे। मतलब अगर हम मानते हैं कि किसी पेपर का रिसर्च स्कोर 10 है, किसी को 10 का रिसर्च स्कोर है, उसके अंदर उसको सपोज कीजिए उसका रेफरीड जर्नल में नहीं है और इम्पैक्ट फैक्टर भी नहीं है, तो दोनों ऑथर्स को, अगर दो ऑथर हैं तो उनको 70 मार्क्स मिलेंगे, यानी कि सेवन सेवन मार्क्स मिल जाएँगे। और आर्ट्स के केस में जो 70% हुआ वो, सॉरी साइंस के केस में 70% हुआ वो हुआ 5.6, तो 5.6 मार्क्स दोनों को मिलेंगे, 5.6 ऑथर ए को और 5.6 ऑथर बी को। अगर दो से अधिक ऑथर हैं तो उस केस में जो फर्स्ट ऑथर है या जो प्रिंसिपल ऑथर है, मतलब अगर फर्स्ट ऑथर अलग है और प्रिंसिपल ऑथर अलग मेंशन्ड है या कॉरस्पॉन्डिंग ऑथर है, तो इनको तो 70% मार्क्स मिलेंगे, मतलब 7 या 5.6 इनको मिलेंगे, और बाकी के 30% जो ना तो फर्स्ट ऑथर है, ना प्रिंसिपल ऑथर है, ना कॉरस्पॉन्डिंग ऑथर है, उनको केवल 3 मार्क्स या थ्री, टू पॉइंट फोर मार्क्स मिलेंगे। अब अगर आपका स्कोर बढ़ रहा है, जो एड ऑन पॉइंट्स हैं वो ऐड करने हैं, तो उसी के हिसाब से 30% या 70% जो भी स्कोर है आप उसका कैलकुलेट करके वहाँ पर आप लिख दीजिएगा। इसी प्रकार से अगर आपका, अब ये जो है ये बुक्स के लिए भी मान्य है ये वाली बात, ये चैप्टर इन बुक के लिए भी मान्य है, 70-30 का डिस्ट्रीब्यूशन, ये आपकी ट्रांसलेशन के लिए, एडिटिंग के लिए, सब चीज़ों के लिए 70-30 का डिस्ट्रीब्यूशन मान्य है। इसके बाद अगर आपका जॉइंट प्रोजेक्ट है तो प्रिंसिपल इन्वेस्टिगेटर और को इन्वेस्टिगेटर दोनों को 50% मार्क्स मिलेंगे, मतलब अगर 10 अंक हैं तो 10 में से 5-5 दोनों को मिल जाएँगे। अगर रिसर्च स्कॉलर का जॉइंट सुपरविजन है तो 70% of the total score for supervisor and co supervisor, मतलब 10 अंक हैं, अगर पीएचडी डिग्री अवॉर्डेड है तो दोनों को 7-7 अंक मिलेंगे, और अगर थीसिस सबमिटेड है तो साढ़े तीन, साढ़े तीन मिलेंगे। तो इस, इन सब चीज़ों का ध्यान में रखते हुए आप अपना फॉर्म भर सकते हैं।